हिलो प्रेंड्स वेलकम टू माई यूटूब चैनल यह से सी टुदा पॉइंट इसटडी पे दोस्तों आप सभी कब बहुत-बहुत स्वाकत है तो दोस्तों इस वीडियो में आज हम बात करेंगे GSK 1000 Question की इसी रिवीजन क्लास है आपको बहुत हम जाने वाला है वीडियो में लास्ट तक बने रहीएगा बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है और हाँ जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया आप लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ सेर कीजिए इसमें जो है एक हजार questions को हमें एक साथ discuss करेंगे और question अच्छे level के होंगे CHSL का exam 16 मार्ट से होने वाला है इसलिए जो है चलिए वीडियो को सुरू करते है question नमबर एक है question नमबर एक है भगवान बुद्ध को ग्यान की दोस्तों हम जल्दी जल्दी इसमें जो है इसका थोड़ा description हम नहीं बता पाएंगे क्योंकि time कम है और question ज्यादा है एक अच्छा question हमें जल्दी से cover करने पर revision करना है बाज़ादा detail में बताने के लिए time ही नहीं है question है उसके बाद अगला question है आरे समाच की स्थापना किसे ने करी तो स्वामी दयानंद जी ने आरे समाच की स्थापना की इसके बाद अगला कोश्चन है पंजाबी भांसा की लिपी काउंसी है तो पंजाबी भांसा की गुरुमु की लिपी है उसके बाद अगला कोश्चन है भारत की मुखी भू में दक्चरतम किनारा काउंसा है तो कन्या कुमारी कन्या कुमारी जो है वो दक्चिरतम की नारा है उसके बाद अगला कोश्चन है भारत में सबसे पहले सूरिक की सराज में निकलता है तो अगला कोश्चन है इंसुलिन का प्रयोग किस बीमारी के उपचार में होता है तो इंसुलिन का प्रयोग मदुमें की बीमारी के उपचा में होती है अगला कुछ ने भारत का पर्थम गवर्नर जेनरल कौन था तो विलियम बैंक्टिंग थे उसके माद अगला कुछ ने कागज का विसकार किस देश में हुआ तो चीन में हुआ भाई यार प्लीज हमें भी सब्सक्राइब कीजिए थोड़ा क्या हो जाएगा यार सब्सक्राइब कर दीजिए ना अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है थोड़ा सब्सक्राइब कीजिए हमें भी थोड़ा मौका दीजिए एक बार और आपके लिए बहुत मेहनत कर जिन लोगों के उस्कि की जरूरत है, तो प्लीज सेश्क्राइब करदिया करो, अगला कुच्चन है कागज-काविजकार किस देश में हुआ, तो चीन में हुआ, अगला कुच्चन है गोटमबुद का बच्पन का किया नाम था, तो सिधार्द नाम था, अगला कुश्चन है भारत में ससत्रवलों का सरवच सेनापती काउन होता है तो राष्ट पती जी होते हैं उसके बाद अगला कुश्चन है रताउंदी किस विटामिन की कमी से होती है तो विटामिन A की कमी से होती है फिर उसके बाद अगला कुश्चन है पॉंगल किस राजिका तेवार है तो मिलनाडुका है अगला कोश्चन है गिद्दा और भांगडा किस राजिके लोग ने रहते हैं फिर अगला कोश्चन है पॉंगल किस राजिका तेवार है तो तमिलनाडुका है अगला कोश्चन है गिद्दा और भांगडा किस राजिके से जो है सांस लेती है तो गलफडों की साहता से सांस लेती है अगला कुस्चन है इंकलाप जिंदाबाद का नारा किस ने दिया तो भगत सिंग ने दिया फिर उसके बाद अगला कुस्चन है जलिया वाला वागत्या कान कब हुआ था तो 1919 में हुआ कहा था अमरत सर में किस ने उसके बाद अगला कुश्चन है पंजाब केसरी किसे कहा जाता था तो लाला लाला लाज पत्राई जी को पंजाब केसरी के नाम से जाना जाता था अगला कुश्चन है सांडर्स की हत्या किसी ने की तो भगत सिंग ने सांडर्स की हत्या की अगला कुश्चन है 1857 के विद्रो वाली पहली महिला काउन है तो संतोस यादव जी है संतोस यादव उसके बाद अगला कुश्चन है ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की तो राजारा मोहन राय ने करी ब्रह्म समाज की स्थापना राजारा मोहन राय जी ने की फिर उसके बाद अगला कुश्चन है फिर उसके कि वेका एनंद जीने की अगला कुश्चिन है वारत भारत में वास्कोटिगमा भारत कब आयाए तो 1498 में और कालिकट बंदर अबीर्गा monitoring आया था अगला कोश्चने सीख धरम का संस्थापक किस गुरू को माना जाता है तो गुर्णानक जी को माना जाता है अगला कोश्चने सीख का प्रमुक्तेवार कौन सा है तो बैसा कि अगला कोश्चन है महा भारत के रचाईता काउन है तो महारिस वेदव व्यास जी हैं अगला कोश्चन है अर्थसास्त नामक पुस्ता किस ने लिखी तो चाणड़क के कोटिली ने लिखी अगला कोश्चन है जय जवान जय किसान का नारा लाल बादू सास्त्री जी ने दिया अगला कुश्चन है संविधान सभा का इस्थाई अध्यच तो डाक्टर राजेन प्रसाद जी थे अगला कुश्चन है संविधान सभा की प्रारूप समीत के अध्यच काउन थे तो डाक्टर भी हुम्रा अमेटकर जी थे अगला कोश्चन है वी सुरेट क्रास दिवस की स्तारी को मनाया जाता है तो आठ माई को मनाया जाता है अगला कोश्चन है सुर्योदय का देश के नाम से कौन साम देश परसिद्ध है तो जापान परसिद्ध है सबसे चोटा है गोवा अगला कुछ नहीं सबसे चोटा है गोवा अगला कुछ नहीं दिल्ली जो है भारत की राजदानी कबनी 1911 में 1911 से पहले कुलकत्ता हुआ करती थी अगला कुछ नहीं सबसे चमकीलागरा काउंसा है तो सबसे चमकीलागरा सुक्र है फिर उसके बाद अगला कुछ नहीं भारत कराश्टी पक्ची काउंसा है तो मोर है भारत कराश्टी जली जिव गंगड आलफिन है अगला कुछ नहीं भारत कराश्टी फूल काउंस चाह है तो वो ऐगला कोचने जंडय और जहंडा है तो तीन अनुपद दो ह होता है अगला कोचने भारत करास्ट כान किस ने लिखा तो रबिंद नहें टैगोर जींने लिखा भारत करास्ट के की किस ने लिखा तो बंकीम चैन्च चटर जी ने लिखा है अगला कोश्चन है महात्मा गांदी को राष्ट पिता सबसे पहले किसे ने कहा तो नायन नेता जी ने कहा, नेता जी सुभाशंद बोस ने कहा फिर उसके बाद अगला कोश्चन है हमारा राष्टी पंचांग का उन सा है तो सक समत हमारा पंचांग है, अगला कुछिजने राष्ट गान गाने की आउट कितिनी है तो बावंड सेकंड है, अगला कुछिजने रेडियो एक्टिविता की खोच किसीने की तो मेडम हैंधी बेकॉरल जीने करी, उसके बाद अगला कुछिछने है, पेसमेकर का संबन सरी करवंब का सर्वधिक रूप सी तो हीरा होता है कारवन का सरवधिक सुद्ध जरूब अगला कोश्चन है एकसरे का विसकार किसी ने किया तो रोएंट जन एकसरे का विसकार किया फिर उसके बाद अगला कोश्चन है कि धातु का प्रयोग मानो दोरा सबसे पहले किया तो तांबे का प्रयोग सबसे पहले मानों ने किया अगला कोश्चन है अंतरी चैतरी को बायाकास कैसा दिखाए देता है तो अंतरी चैतरी को बायाकास काला दिखाए देता है अगला कुश्चन है जो नहीं गैलीलियों का विसकार सवरी दूरबीन का विसकार गैलीलियों नी किया उसके बाद अगला कुश्चन है दिल्ली स्थित्र महात्मा गांदी की समादी का नाम इसमें जो है महात्मा गांदी की समादी का नाम था राजगाट अगला कुश्चन है भारत में पहली रेल कहां से कहां तक चली तो पहली रेल जो है मुंबई से थाने तक चली थी अठारा सो तिरुपन में उसके बद अगला कोच्छन है भारत की पहली मेट्रो रेल से वह किस नगर से आरम के गए तो पहली मेट्रो कुलकत्ता में चलाई गई थी अगला कोचन है भारत में रेल कारम किस सन में हवा था तो आठा रासो और तिरपन में हुआ था लाड अलहोजी जी ने चलवाई थी अगला कोचन है प्रथम भारती अंतरिक चियात्री काउन थे स्कौर्डन लीडर राके सरमा ये जो थे 1984 में बने थे अगला कोचन है भारत की प्रथम मैला मुख्य मंतरी स्रीमती सुचेता करपलानी जी है अगला कोश्चन है हरियाणा के पहले मुख्य मंत्री कहुं थे तो पंडित भगवत दयाल सरमा जी थे उसके बाद अगला कोश्चन है इस समय संयुक्त राज संग में कितने देश हैं कितने देश सदस होते हैं 15 होते हैं जिसमें पांच जो हैं इस्थाई होते हैं और दस इस्थाई होते हैं अंतराश्ती नेले कहा है तो अंतराश्ती न्यार्य में है लेंग कहां पड़ता है अगला वह सबस्केटा ही थैजिए आ पुरानाय थो इसलिए आप इसे चेक कर ले ना हो सकता हूँ कोई चेंज हो गही है ला कुष्ट हम देख के वर्स की लिए चुने जाते तो वो दो वर्स के लिए चुने जाते हैं संयुक्त राष्ट अगला कुछ नहीं संग का 1193 सदस से कौन सा देज बनाए तो दक्षडी सूडान अगला कुछ नहीं किस विटामिन की कमी से खून का रुकाव बंद हो जाता है मतलब खून रुकता नहीं होता है रुकाव बंद नहीं होता है तो ये विटामिन के की कमी के करण हो जाता है अगला कुछ नहीं हिंदी दिवस कम मनाया जाता है हिंदी दिवस जो है 14 सितंबर को म अगला कोष्चन्ष प्रभाई यह सोन्डपन अपन्द्र जीतने वाले अqल प्रिस्पर्थ हमें सोनड़ पदक जीतने वले अगमाद बात تعियों है तो अगला कुछल अगला कुछ आस्टी मानवादिकार दिवस कमन आया जाता है दस भी अहराकि रियारा कि ऐ menorah है अगला कुश्चन है प्रिस्ध सीतला माता का मंदिर कहां इस्तित है तो गुर्धाउं में इस्तित है अगला कुश्चन है विशाल हरियादा पार्टी किस ने बनाई तो राव वी रेंदर सिंग जी ने बनाई हरियाणा का छेट फल कितना है तो 44,212 और किलो मीटर अगला कोश्चन है हरियाणा के मुख्य मंतरी कौन थे पहले मुख्य मंतरी पंडित भगवल दयार सरमा थे अगला कोश्चन है किस देश की इस तलसीमा सबसे लगती है तो चैंच चीन की सबसे ज़्यदा देशों के इसार लगती है अगला कोश्चन है बैरो मीटर का जो पठण में तेजी से गिरावट किस बात का सूचक होती है तो थूपानाने का अगला कुछिन ने भारती नसे नाम है अगला कुछ ने बारती नाम है तो के किनारे के बसा बहुए कोई बारिय पोशन पहुचा है अगला कोश्चन क्या पोश़ा है नहोने दैक कावन सिद्दार बिझली की सबसे तुस ठीड़ी तो जाहिर सी बात है मेरा जनम से दिकार यह यह मैं इसे लेकर ही रहूंगा यह लोग मानबाल गंगाद तिलग जी ने बोला पर उसके बाद क्या कहा है कोस्चन ने राज सभागे सदस्थ्यों का चुनाव कितनी वद के लिए किया जाता है उसके बाद क्या लिखा है हिंदी भासा की लिपी कौन स उसके बाद पूचा गया है हमारी आकास गंगा का नियाम क्या है तो दुग्द में अकला मिल की वे उसके बाद हिंदी का सबसे पहला समाचार पत्र कौन था तो उद्दंड मारतन हिंदी का सबसे पहला समाचार पत्र था अगला कुस्चन है कह रहा है तुलसी थास की जो र तो वह आधी बोली में हिंदी भासह में आधि में हर्याणा के राज काउन कैला थे लाते हैं अगला कॉष्चन है आधुनिक ओलंपीख खेलों की कब और कहां हुई थी तो एथेंस में हुई थी ओना एथेंस यूनान में हुई थी आदूनी खेलों ओलंपिक खेलों की अठारा सव चीहानबे में हुई थी अगला कुछ ने भारत ने किस खेल में ओलंपिक खेलों में आठ बार सौनट पदक जीता है तो सबसे जदा हाकी में जीता है अगला कोश्चने भारत ने आखरी बार हाकी में सौंड पंदक कब और कहां जीता था तो 1918 और 1980 में मासकों में जीता था अंतिम बार अगला कोश्चने ओलंपिक खेलों का है जिन कितने वर्चों के बाद होता है तो एक यह यह एक यह और एक यह टाइप का ओलम्पिंग में पांच चले होते हैं फिर उसके बाद अगला कुछन है सन 2020 में एलम्पिक कहां होंगे तो टोकियो जपान में होंगे अगला कुछन है सन 2012 कि ओलम्पिक खेलों में काँ सब्सक्राइब जीतने वाली सायनन नहवाल का सं पर पनल खंड और प्लिकुन है कि ब्लेक टूदाव व्यक्वत वैदास बेदों की लोटों का नारा किसे ने दिया तो महारी सी द्यानन जी तो आगला कोशच्छन है किसे एक मात्तर भारति को अर्थास्थ में नोबल प्रुषकार दिया गया तो एक मात्र भारती है, आमर्त तихेंट जी अगला कुछन है उस्ताद बिस्मिल्ला खां किस वादे अंतर में विख्यात रहें तो वो सहिनाई बजाते हैं उस्ताद बिस्मिल्ला खां जी उस सहिनाई में बहुत मसहूर गायक मलब वादे अंतर के जो है बहुत मसहूर थै अगला कुछन है भारत के अंतिम गोणने जनन क है तो हमाद्री उत्तरी धुरू में हमाद्री अगला कुंस्चन है विस्व में माउंट इवरेश्ट पर चड़ने वाली पर्था मैला काउन थी जापान की जी जिनुका तो भई अगला कुस्चन है कि पीलिया की संग का रोग है तो पीलिया जो है लीवर यकरत को आटाइक कर अगला कॉस्चन है द्रौसभी दिसाँ में समानदा पारित करता शंचन के नियम से संन बंदित है पर शमाइज करम क्लोरोफिल का घटक कैया नाम है तो माइगनीसियम गजी अगला कॉस्चन है लिपर जी मैंपर जी ने बिडियए होती है लृबि जी स्ट muss में अगला कुस्utchन है क्वाट सा मगल वासा असेृचित था तो अगबर जो है आसे हिःता अगला कोशन है अम्रास सहर की स्थापना किसने की GURU रामादास जीने करी अगला कुश्चन है लला गदर पार्टी एस np. तो लाला कि अगला कउस्चन है प्रफम 5'30 हो जनक का प्रारमब हुय तो 1951 में प्रारमब हुय अगला कोष्चन है चीनी आतरी होईंसांगं ने किस विद्यौ फिद्याले में इधेन किया तो उन्होंने नालंदा इन ने अगला कोश्चन है कौन सा रक्तिसमूज सरुदाता कहलाता है तो O जो होता है सरुदाता कहलाता है A B जो होता है सरुगराही कहलाता है अगला कोश्चन है मनुस के सरीर में हड़ियों की संक्या 206 होती है अगला कुस्चन है सूरी के प्रकास से कौन सा विटामिन हमें प्राप्त होता है तो विटामिन डी हमें प्राप्त होता है पिर उसके बाद अगला कुस्चन है मादा एनफली मच्चर के काडने से कौन सा रोग हो जाता है तो मलेरिया हो जाता है अगला कोश्चन है टेली फून का विसकार किस ने किया था अलग जन्र ग्राहम बेल जी ने किया था अगला कोश्चन है प्रकास की गती कितनी है तो तीन लाग किलो मिटर पर सेकंड है अग laugh Coach । प्रतिवी सूरी का चक्क लगाती है या सबसे पहले किसे ने कहा तो काफर निकस ने कहा था अगला कोष्चन है प्रकास वरस का संभन दूरी से खोगोली दूरी से अगला कोश्चन सोनड मंदिर कहां इस्ती थैं अमरसर में फिर उसके पर नेस्ट कोश्चन है चार मीनर कहां इस्ती थैं चार मीनर हैदराबाद में इस्ती थैं अगला कोश्चन है कुतुम मीनर कहां इस्ती थैं कुतुम मीनर दिल्ली में इस्ती थैं उसके बाद अगले को रहना है बस सुनते रहना है आप एक दो बार सुनेंगे आपको डेफिनेटली 100% एक एक चीज याद हो जाएगी फिर उसके बाद क्या है ताज मेल कहां इस थी थे आगरा में इस थी थे दोस्तों हमने इस पीडियोप को जो है बिल्कुल जीरो लेविल से हाई लेविल तक बन नहीं है तभी हम तो अगला कुश्चन है आजा धिंद फोज की स्थापना कहां की गई सिंगापुर में की गई अगला कुश्चन है सिख्चक दिवस कम मनाया जाता है तो पांस सितंबर को सिख्चक दिवस मनाया जाता है अगला कुश्चन है खेल दिवस कम मनाया जाता है 29 सकस्त को खेल दिवस मनाया जाता है और खेल दिवस किसके जनम दिवस पर मनाया जाता है तो मेजर ध्यान चंद जी के जनम दिवस पर मनाया जाता है अगला कोश्चन है वी सुपर्रेवरंड दिवस का मनाया जाता है तो 5 जून को मनाया जाता है अगला कोश्चन है करो या मर कि वो लोटो या किस ने कहा था तो दयानन सरोसती जी ने कहा था अगला कोश्चन ने इंकलाब जिंदाबत का नारा किस ने दिया था तो भगस सिंग ने दिया था अगला कोश्चन है तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा ना का नारा किस ने दिया तो ने कोस्टने सर पुरोषी की तमन्ना अब हमारे दिल मेंहें देख न यह हैं जूर कितना बाजवें काचिल में है अगला यह जो है राम प्रसाद बिसमिल जी ने बोला था पृर उसके बाद अगला कोस्टने भारत फिर अग्ला कोषचनने माहतमा गंधी का जनम दिवस की स्तीत Willatan को मना जाता है तो दो अक्टूबर को मना जाता है तो माहतमा गंधी का पूरा नाम भी पूछा इननों ने तो मोहंदास करमUR Cand गंधी था इनको जो है ये पूछने में बड़ी मंचा आती है इन लोगों को अगला क्षेशन उन्होंने क्या पूछा है गांधी जी को महतमा की उपाद किस ने दी तो रभिंद ना टैगोर जी ने जो है गांधी जी को महतमा की उपाद इनको दी थी फिर उन्होंने गांधी जी ने एक भुक भी लिखिये का उसका नाम है My Experiment With The Truth ये बुक आप से पूच पर मेरे अनुभाओं उसरा इसके बारे में ने बताया जो सभसे नागरी Ст्ध मरत सबसे ज़्यादा अपने यहां इंडिया का सबसे चाँमने वह भारत अध्य वह भारत रतनाना था बारथा फिल्म छेत्र में दिया तो पहले बहुता नाम क्या है और इससे कब छोड़ा गया पहलो जो बारत में उपग्रहाए उसका नाम है तो आरे बट वो भाई यार 1975 में जो है छोड़ा गया था याद कर लो यार यही सब कुश्चन पूशे जाएंगे धुआ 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 कर दो बिलकुल मज़ा आ जाए सब का सलेक्शन होगा सब लोग एक्जाम निकालोगे सब लोग अच्छे हो पढ़ने वाले हो फिर उसके हैं महिला दिवस यार महिलाओं की हमें इजित करनी चाहिए हर एक लड़के को हर स्टूडेंट को महिलाओं की इजित करनी चाहिए यार थोड़ा अगर महिलाओं की हम इजित करते हैं तो हमें भी बहुत जदा प्राउड फील होता है कि हम जो है महिलाओं की इजित कर रहे ह और आप करके देख लेना अगर आप मेलाओं की जित कर रहे हैं तो समझ लो आप बहुत अच्छा काम आपको मलब सकसे की चांसे बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं ऐसा आप करके देखिएगा फिर उसके बाद गेंगा रोग किस वीटामिन की कमी से हो जाता है तो गेंगा को सकी बहारत का सबसे ब्ढ़ा बांद को से दूरी कैसा है तो फीमेंे ही तुर्सक्ती अपर कमी से कांसा रोग तो तो यह नीमिया हो जाता पिर उसके बाद अग्ला कॉष्चन है भारत की कोई दिया है in Covid दो भारत है इनुनें क्या पूश है कि दिल्ली में कुतुब मीनार किसने बनवाई किसने बनवानी शुरू कि कुतुब दिनेवग ने बनवानी शुरू कि इसमें क्या इन्होंने नया पूचा है फिर इसमें क्या इन्होंने पूचा है बनारा सिंदु भी सुविद्याले के संस्धापक यह मदन महानमालवी जी कि इन्हों पूचा आ कुछ नहीं नहीं पूचा है और शन्वेका नंड गाता इंप विवेकानन्द कहा है तो वह रहा क्नburst का दक्षेस का मुख्याले कहा है काटमंडू नेपाल में फिर उसके बाद इन्हों क्या पूँचा है दक्षेस में कितने देश देश भी इन्हों पूँचे लेकिन हाथ देश में इंपॉर्टन रखना है इंपॉर्टन ये मैं तुमको पता दे रहा हूं नोट पोइंट कि इस देख लेकिन tau ऐसे हैं लेकिन उसमें मैमार नहीं होता है मैमार आपको यह याद रखाना है कि मैमार की जगeps माल्डिव होता है कौन से लेख लेते हैं एक बारत नेिपाल है बांगला देश है, स्रीलंका है, मालदी वे, भूटान है, पाकिस्तान है और अफगानिस्तान है तो ये आठ देश हैं थोड़ा याद कर लें, इससे क्वेश्चन जो है बन जाता है भारत की तर्ट्रेका की लंबाई कितनी है, तर्ट्रेका की लंबाई 75, 16 किलो मिटर है पूचा गया है, विस्व में अब बरक, माई का, सबसे ज़्यादा कहा हुत पादित होता है तो भारत में पूचो होता है, भारत इसका सबसे ज़्यादा उत्पादन करता है पूछा है नोने गरांट रोट किसमें बनाई सेरसा सूरीजी ने बनाई थी गरांट रोट अगला उक्षचन को पूछाय वीटामिन B क कमी से कौन सा रोग होता है वीटामिन बी की कमी से जो है बेरी बेरी रोग हो जाता है उसके बाद आधे सेरो Curtin को जाता है फिर उन्हें पूछा है विटामिन जो है दूद में कौन सा विटामिन होता है तो दूद में कौन सा विटामिन नहीं होता है तो दूद में विटामिन C नहीं होता है इसलिए दूद को हम संतुली ताहार की से अलग करते है अगला कोशन है विटामिन D की कमी से कौन सा रोग हो होता है तो बीटामिन एक के कमी से बांच पन हो जाता है उसके बाद वीटामीन सी का रसाइनिक नाम इन्हों ने उनका पूचा है तो इसकार भी कमल होता है उसके बाद किंप पुच्छा है विटामिन ए और ईवसा में घुलती है और बाकी जो है B.C.D.. यह जल में कुल नसेल होती है इन्होंने साधारं नमक का रासाइन नमप पंचा है ière अश्वएयलक्षाइऽिम क्लॉरायड यह जो है नमक का साधारन नमक का रासाइन नमा है हसने वरी गैस का रासाइन नम पूचा इए नाइटरस आकसाइड होता है यह जो है यह जल में गुल नसील होती है इन्होंने साधारन नमक का रासाइनिक नाम है हसने वाली गैस का रासाइनिक नाम पूचा गया है नाइट्रस आकसाइड होता है एंट्व नाइट्रस आकसाइड हलाफिंग है जिसे हम बोलते हैं धावन सोडा का रासाइनिक नाम क्या है फिर घृटाम नाम है तो वीटामिन का नाम है का ऊणिवटामिन और चाइन प्याहrän辉वा कि सब्सक्राइब को कला हैं कोबाल होता है हा कोसिका पाउर हाउस किसे कहा जाता है कोसीका का पावर हआउस तो माइट्रो कांडिया को कोशिका का पावर हवाउस कहा जाता है रहा रलोक्त खडिका निर्माद्ट हमारे सरीर में किस भाग में होता है तो बोन में रोस थिमज्या में लालोक्त खडिकाई जो है आर बी Asus बनती है और फिर उसके बाद पूचा गया राश्टी विग्यान दिवस 28 फरवरी को राश्टी विग्यान दिवस मनाया जाता है फिर उसके बाद पूचा गया ब्लेट पेसर मापने के लिए किसी अंद का प्रयोग किया जाता है इस फिग्नो मेनो मीटर का प्रयोग किया जात और उग्र वादियों नमग दो दलो में वजट हो गया तो गरम दल और नरम दल पना था तो 1907 मिक को इसके पो पूचा गया नहीं सवाट में सूरत का जो अधिवेशन हुई उसी में दो दलों का विभाजन हुई कांगरेस काक्राम दल बना एक निरो मगन फ़िए तंजेर का ब्रयादोसर मंदिर किस amplren ने बन भ़ंता थो राज राज कुम plupart है फिर इसके बाला को समेरा डगबर का जनम कहां हुआ था तो अमर खोट के दुर्ग में हुआथा ने x2 2014 मुकाष्जूकप फुटबाल किस देश में यूज़ी रूज़ीट हुए था तो ब्राजील में वीड़ा फिर उसके बदागला क्षेज़न है वरसь 2018 하겠습니다 किस देश में हुआ तर रूस में हुआ था फिर उसके बदागला मैंने सकतिन संभी सब्सक्राइब करते हैं अगला कोशन ने भारत के परथम लोग सब्सक्राइब कर दिया गए पूरानी है इस इसलिए इसमें यह कुस्चन है इसलिए मैं आपको बता दे रहा हूं फिर उसके बाद कुस्चन है कोई भी देख धन भी धेक है यह नहीं इस पर निल्डे को लेता है तो इस पर निल्डे लोग सब अध्य ची लेते हैं उसके बाद अगला कुछ ने विश्व का सबसे बड़ सबसे छोटा देस वेटकन सिटि है अगला कुछ ने स्वेजनार किंदो सांगरों को जोड़ती है तो भूम दे सागर और लाल साघर को जोड़ती है पर पर संत महा सागर और उत्तरी अटलांटिक महा सागर को जोड़ती है भारत के संगी यह चैन्दाहर हम्नगर हवैली की कि राजदानी काउंसी है सिलवासा है फिर उसके बाद अगला कोश्चन है छेट पल की देश्टी से सारा भारत का सबसे बड़ा राज्जी काउंसा है राजस्तान है उसके बाद अगला कोश्चन है प्रतिवी दिवस कम मनाया जाता है तो 22 अपरेल को मनाया जाता है फिर उसक सुलान की दार्झपनी जूवा पिर उसके बाद एगला कॉश्चय लाइव का ध्यक्ज का उयव का द्यक्श वहता है तो प्रदान-मंत्री को आए एक बर्दानी है असोग चक्र में कितनी तीलियां होती है तो असोग चक्र में 24 तीलियां होती है 24 तीलियां होती है पिर अगला कुछने भारत में सबसे पहले फिल्म काउंसी बनी थी तो हर इस चंद थी में सबसे छोटी हड़ी काउंसी होती है तो सबसे छोटी हड़ी इस्टिपीज होती, कान में पाई जाती है, सबसे बड़ी एड़ी जो फीमर होती है, जांग में होती है, मानो सरीर में मांसपेसियों की संक्या कितनी होती है, तो 649 होती है, उसके बद पूचा है, लाल लगत कड़ का आरवी सी का जीवन का लेक सो 20 दिनों का होता है, अगला क कौशन है, भारत का प्रतमतेल सन् November, कहा ब यस्तित है और डिकवोई असम में इस्तित है, अगला कौशन यून aurैसको द्वारा कलिंग पुरुषकार के शेयतर में दिया जाता है, कलिंग पुरुषकार हमेशा विज्ञान के शेयतर में दिया जाता है, अगला कौशन है, कब बाद की में चाहर मेनर का निर्माट किस ने करवाय था कुली कुतूबसाहजी ने करवाया था अगला कोश्चन है कांग्रेश द्वारा पूर्ड स्वाधिन्ता का प्रस्ताव कब और कहां पारित किया गया उन्नीश सब्सक्राइब में लाहाइब आधिवेशन कौन है तो फेरी कुईन है उसके मिन अगला कॉचेशन भारत में आपात काल की घुसड़ा कभ की गई तो चीन के साथ जब आकरमन हुआ था तो उस समय 26 अक्तूबर 1962 को जो है आपात काल की घुसड़ा की गई थी अगला कॉचेशन भासा के आधार पर बनने वाला पहला राजी कौन है, तो उन्दरा था, सबसे पहला राज अंदरा था, अगला कॉश्चन है भारत पर हमला करने वाला पर्था, मुस्लिμ आकर्मंद का रिक सभी में उसने से अक्रवन किया था अगला से हैलूकस का राजा राजदूत ओंदरकुप्त मौर के दरवार में आया था ओकौंत था उमेगस था है स्री लंगा का पुराना नाम क्या है तो सिलोन सिलोन उसका पुराना नाम आप अगला बिटामीन की खाझ कि से कि dekht दूस्तों बहुत ही अचुछभी कोश्चन नहीं आपको बस देखते रहना आपको जो र। सुनते जाना आपको होटब कर रहे हैं या बाफ को सुनते जाना है आपको बहुत ही आपको पता भी चलेघा कब आपको कॉस्चन याद हो ग çek की में सिर्दात होती है तो और इयरन की कुष्षा कि सदात होती है और स्पाति है को सब्सेथ नहीं हुए था अगला कोश्चन है उत्तर पर उत्तरी गोलारद में सबसे बड़ा दिन कब होता है तो 21 जून में होता है मौतमा भुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहां दिया था तो सारनात में दिया था फिर उसके बाद अगला कोश्चन है साइमन कमीशन के बाहिसकार के दवरान लाठी चार्ज से किस नेता की मृत्यू हो गई थी तो लाला लाज पत्राई जी की मृत्यू हो गई थी अगला कोश्चन है भारत में मानो निर्मित भारत में निर्मित पर्थाओं कंप्यूटर का क्या नम है तो सिद्धार्थ है अगला कोश्चन है गायतिरी मंद का उल्ले की स्वेद में मिलता है तो रिगवेद में मिलता है पिर अगला कोश्चन है मानो सरीर में पाचन क्रिया अधिकतर की संग में संपन होती है तो छोटी आथ में संपन होती है पिर उसके बाद अगला कोश्चन है अन्वान सिक्ता के नीमो का परतिपादन किसने किया था तो ग्रेगर मेंडल जी ने किया था पिर अगला कोश्चन है मानो दोरा सबसे पहले किस धात का प्रियोग किया गया तांबे का प्रियोग किया गया अगला कोश्चन है बाल पिंट की सिधान पर काम करते हैं तो प्रस्टीज तराव की सिधान पर काम करते हैं अगला कोश्चन रेसम के कीड़े किस ब्रक्च की कौमल पत्यों पर जाले पाले जाते हैं सहतूत के ब्रक्चों पर अगला कोश्चन राजस्तान के खेतरी किस के लिए पसीदे तो वहां तांबे की खान है फिर उसके बाद अगला क्वेश्चन है प्रतिवी के सबसे नजदीगर काउंसा है तो सुक्र है फिर उसके बाद अगला क्वेश्चन है मनुस की आख में किसी वस्तु का प्रतिवी में कहां बनता है तो वो रेटीना पर बनता है अगला क्वेश्चन है सूर से प्रतिवी पर उस्मा का संचरनर किस विदी से होता है तो वो जो है विक्रनर विदी से होता है अगला क्वेश्चन है डियने की दुईगोडित कुंडली का पता किस ने लगाया था तो वाटसनेयों क्रिक ने इसका पता लगाया था अगला कोश्चन है दोनी की तीवरता किस में मापी जाती है तो दोनी की तीवरता डेसीवल में मापी जाती है अगला कोश्चन मदमक्की पालन क्या कहलाता है तो मदमक्की पालन को एपी कल्चर कहा जाता है अगला कोश्चन किसी वेवसाइट के प्रथम प्रश्ट को क्या कह ग्यूंटेयों कर देखने के लिए किश्चे का प्रियों किया जाता तो उत्तला है C 一सी पूरोगा काउनस में काउनसा है पिर 59 जो 2-ղ से पस्चीम देजाई की और गूमता है फिर उसके पड़ आगला कॉच्च ने स्वाफ़ादिया गैस कांच साथ ये ना वाघ सीक्चे इसा कांच है पिर उसके बाद अगला कॉस्चन है काउन सा पुछलता रहा, 76 वर्सों के बाद दिखाई देता है, दिखाई देगा, या देता है, अगला कॉस्चन है, तो हैली पुछलता रहा है, फिर उसके बाद अगला कॉस्चन है, सूरी और प्रतिवी की बीच की दूरी कितनी है, तो 15 12 मैं 1974 में किया और वोकरान राजस्थान में जो पढ़ता है वहां पर किया गया था फिर उसके बाद अगला कुछ ने कंप्यूटर के जीजभाग को हम इस परस कर सकते हैं वह क्या कहलाता है तो वह हार्डवेर कहलाता है फिर उसके बाद अगला कुछ ने काइंसर के उपचार है तो थायराइड है फिर उसके बाद अगला कोछण संसार का विसालता मिस्तंधारी कंसा तो है सबसे विसालतम बॉलड़ गुरूप की खोच किसों ने की तो ने थो ने कि पिर उसके बाद अगला कोछशन है पहला करती में पग्रह कॉण रेक हैश पूतनि gaan पहला प्रतिक करती मों बगरा इस पूतिनिक है फिर उसके बाद अगला कुस्चन है की सूप करण द्वारा यांतरी खुर्जा को विद्धू तूर्जा में बदला जाता है तो डाइनमो है डाइनमो सी जो है यांतरी खुर्जा को विद्धू तूर्जा में बदला जाता है फिर उसके बद अगला कुश्चन है, कंप्यूटर की आइस्ठाई, यस मरती क्या कहलाती है, तो रायम कहलाती है, यह आइस्ठाई होती है, इसका पुलपार्म भी आपको याद रखना है, रैंडम एक्सिस मेमोरी, फिर उसके बद आगला क्वेशन है, रियक्टर पैमाना सांज का तारा है भोर का ताराजुक्र को Ughald tay मंडल कि सबसे निचली परत को क्या कहते हैं छोब मंडल को जाता है फिर उसके और अगला कुछ नहीं इक देह सांथर घोमने में कितना समयुल लगता है तो एक देहरी घोमने में जो है चार मिनट का समय परती लेती अगला कस नए प्लास्डर आ प्एर जो से बनता है तो ऌढा जीर सम्सें बनता है फिर उसके पhet जेए मचली किसकी साएथा से सांस लेती हैम फिर अगल पलतों द्मारा भूजन बनाने की क्रिया क्या कहला प्रकास संसलेसॉण उत्क डाल आपने रीॉल का इंडिया का मुंबई में च्छ जाने किसे सीमांत और कौपार को सीमांत गांदी बोला जाता है घूर जाने सबसे बड़ा अएगा भारत का फिर इसके बाद अगला कॉष्चन है ब्राभरत के पर्थम राश्ट पति कौन थे टो ढ़राजेंद प्रसाज की तो व पर्थम राश्ट पती थे किस्वола कहते है अगला कॉस्चन है काली है प्रेफके बादा अगला कुछ था मैं न्सका के सब भाग पर पानी पानी है तो एक इस सबसे लंबी हिसद्नी सीमा कि देश के सार लगती है तो बंगलाद्ज के सार सबसे ज़ादा सीमा यह अधार को जुछ ने हमारे सवर मंडल का सबसे बड़ा सबसे बड़ा हाई को से बाड़ा है पिर उसके बाद अम्हों पर प्रक्रवृ नदी को भी हार का सोक वोले जाता है किस प्रत्सक्यों है उइसायकर माँसा Five सब्सक्राइब को把ूलान देश को बांगलादेश को पाकिस्तान से माजाद कराया गया कмет में 2021 का क्या ह valuable होता है इसकी फिलपार इसकी फुल्पार में आपको एड़कले आपको निया होता है फिल वाइड की एट सब्सक्राइब भाइब होते हैं तो होते हैं एक हजार चोबिस बाइट होते हैं फिर अगला कोश्चन है भारती राष्टी कांग्रेस के 1929 के एतियासी के दिवेशन के अद्धाचिता जो किस ने करी थी तो वो जवाला नहरू जी ने की थी फिर उसके बाद अगला कोश्चन है अगला कोश्चन है केंदरी असंबली में बंभेंकने वाले भेंकने में भगास सिंग के साथ ही कौन थे तो भगास सिंग के साथ ही थे बठके सुरुदत जी अगला कोश्चन मुस्लिम लीग ने भारत विवाजन की मांग सबसे पहले कब की 1940 میں फिर उसके माद अगला कोश्चन है कामन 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 वील पत्रіका करकासन किस नहीं किया था कामन विल पत्रीका का संपाद design किस एकमाद भारती को और अर्थ सास्थ में नोबिल पुरूस्कार मिञें तो आमर्थ सेन जी को मिला है पिर उसके बाद अगला कोश्चन है 1856 में विद्वा पुनर विवा कानून किसके प्रयासों से बनाया गया तो इस और चंद विद्या सागर के प्रयासों से बनाया गया था अगला कोश्चन है लाड कैनिन नमबर 1858 में कहां आयो जी दरवार में भारत में क्राउन के सासन की की तो इलाहाबाद में क्राउन के सासन इलाहाबाद में इन्होंने घुसरा की कि अब भारत का सासन क्राउन के हाथों में होगा अगला कोश्चन है लाड वेले चली के सास सबसे पहले साहयक संद किस राज के सासक ने की तो सबसे पहले हैदराबाद के निजामों ने की अग अगला को चेयन सहीदे आजें के नाम से को जाने जाते हैं तो नहींदにब्स सब्समें गवर्न जो थे वो करजंजी लाड़ करणंजंत हैं पर उसके बार अगला कोस्चा ने बारत में कितने उच्छ नहीं आले तो भारत में 24 उच्छ नहीं इस समय करेंट की जो है करेंट का आप लोग देख लेना कमेंट करके हमें भी बता देना पर इसके बाद लोग सभा काद दक चिखा 어떻게 यहससे चुना घया तो डॉक्टर सची दन सिना को जो एए इसताय सदसे चुना गया था फिर उसके बाद अस्त की से चुना गया तो डाक्टर राज्याईनद तर्सद को इस सदसे चुना गया था अगर इसमें पुछा गया कघ्चीपरी मोहेनी अट्शा गया है मौयानी अट्टम केरल की मानी जाती है लो यह विलालकी किया थो यह haut रखनीको याद कजीपरी का अंध्र परदेस की मोहेनी अट्टम केरल की अधर रखनीक मौउटक प्रस्चाली असलिखना का है कथकली केरल का यह चार-पांच इंबहुत इंपॉर्टन्ट है इससे पुस्चन जारूर आता है और उसके बाद इसमें पूचा गया है कि एसर का सबसे ज्यादा उत्पादन किस राज में हो जम्मू कस्मीर में होता है फिर उसके बाद भारत में परतम बहुत देशी पर रोजना का निर्माड किस नदी पर किया गया तो दामोदर नदी पर किया गया फिर उसके बाद अगला कोचने इंडियन नेशनल कांगरिस के परताम अद्धेच तो व्यों मुएस चिंद बनर जी जी ते गांधी जी किसे अपना राजनीती गुरू मानते थे तो गोपार कर अगले को राजनीती गुरू मानते थे फिर उसके मद अगला कोचने अंतराष्टी सांत्यूम सुरक्षा को बनाया रखने की जिम्मेदारी संयुक्तरास संग के पास होती है मतलब अंतराष्टी जो इंटरनेशनल लेविल पर यह संस्था बनी है संयुक्तरास संग इसका का पूचा है कि इसके राष्ट के कि संग की होतीए मतलब इसकी संध्यूम सुरक्षा को बनाया बेसलियूंब आगाता है लोग एक कौन विवाक देखता तो यह जो है सुरक्षा परसद उसे हैंडल करता है अगला कुछ ने नोबल पुरुसकार पाने वाले भारती नागरी कौन है तो रभिंद ना टैगोर जी है इनको जो है 1913 में मिला था नोबल पुरुसकार फिर उसके बाद अगला कुछ ने मिड़े मिलो जना शुरू कब हुई उनिश्कार बंगलादेश का राश्टर गां क्वेंटा कौन सा है और इसको किस ने लिखा तो आमार सोनार ज tanto熟ेम है बंगलादेश का राश्ट dl संस्तापक कोन है लोदी संस्तापक जो है उपहलो लोदी पर इसकी अगला ने कि संसोधन इसंसोधन में मीनी कांस्टीट्यूशन वह बिए ले जाते हैं तो आकसीजन और हीलियम गैसों का मिसराड़ वो लेकर कि जाते हैं अगला कोशन है होमोपेती का संस्तापक किसे माना जाता है तो हैनी मैन को माना जाता है अगला कोशन है पहलों को पकाने में कौन सी गैस का उपयोग में लाई जाती तो एथलीन उपयोग किया जाता है फिर उसके बाद अगल प्रधान मंत्री के लिए कम से कम कित्नी आयु होनी चाहिए तो प्रधान मंत्री के लिए 25 ऐंगे हैं अब की जो इतनी सोनी चैए है फिर उसके फ है ऑगला करणार कि अच्छे गान करनाटा का यह फोग डांस पूचा गया है महलब वहां का राजी का लोगनाति पूचा गया है उसके बाद मैं एक मोहन रेखा कि इन दो देशों के बीचे तो भारत और चीन के बीच में है अगला कुश्चन एक खाद प्याज में खाद भाग कौन सा है तो प से 20,000 हाट चितक होती है स्रब तरंगों की अबरती फिर उसके बाद अगला कुश्चन है मदुबनी किस राजी की लोग चितरकला है मदुबनी जो है बिहार की लोग चितरकला सहली है वह लगा उस्ट ने विस्टू का सबसे उचा परवत सिकर माउंट औरेस्ट किस देश में इस्टित है तो नेपाल में इस्तित है वो फिर उसकेमाद अग्ला कुश्चन है किस से नदी को दक्षिरी कर गंगा कहा जाता है तो गोधाबरी नदी को दक्षिर की गंगा चाँता है अगला कोश्चन निरिником शीने जाने किसे सितार के वेदिय का जनक माना जाता एक तो अमीर खुसुरोacer को माना जाता है फिर उसके त एकला क्षशं ने विसमका सबसे नुच्छा पठार कांसा है तो पामीर या तिब्बत का पठार पिर उसके बद अगला कोश्चन है योजना आयो का अध्यक्च काउन का अलाकाउन होता है योजना आयो का अध्यक्च जो परदानमंत्री जी होते है उसके बद अगला कोश्चन है वो नस्पती घी के निर्माड में काउन सी गैस प्रियोग की जाती तो हाइडरोजन गैस और एक रा कुछ नहीं से 201 सक्ति किटने वाट के बरावर होती है तो वो साथ 246 वाट के बरावर होती है फिर उसके अग्ला कोछने पाणी की बूंदों के गोल होने का कारण है प्रस्ती टनाओ के करण उ Гortal हो जाती है फिर सबसे जदा होती है तो सबसे जदा निर्वात मैं होती है प्रकास की चाल फिर उसके बाद अगला कोसे ने किस रंग के प्रकास का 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 प्रकास और नीला ऐपरात्यमिक रंग है अगला कुछन है वाइवियानों के टायरों में कौन सी गयस भरी जाती तो हेलियम गयस होती है यह थोड़ी हल्की होती है इसलिए जब हवाई-जाज उड़ता है तो उसको वाई-वाइव्यान उड़ता है तो उसको ऊपर उठने में मदद कर साथ थांका सोल्डर फिर उसके पाद अगला कोश्चिन है अगला कोल इस ओसे संभने थे तो आंक से संभने से फिर टो का छबाइब तो वेलेंटाइना तारस कोवा जी पहली अंत्रिक पहुला की कि अगला कोस्चन है और इजन आप स्पेसी जबाइ नेचुरल सेलेक्षण नमक पुस्त Must स्फिंग किसके है तो यह चार्वीन जी की है यह और जिनापस सीज वाई नेचुरेल स्शेलेक्षिं यह इनकी पुश्तक है अगला क्वेशन है इसीने बार किस घावत का आयस्व कैसा सीने बार पार रहाया मरकरी का आयस्व है फिर उसके बाद अगला कॉस्चन है कौन सा या तर दूद में पानी की मात्रा मापने के लिए प्रियोग किया जाता है तो लेक्टो मीटर का प्रियोग किया जाता है दूद में पानी की मात्रा को मापने के लिए लेक्तूमितर कपरियोंग किया जाता है फिर उसके बाद अगला कॉस्चिन है हैड्रोजनë बंब बंस किसे लिंज पर आधारित है तो नाभी कि स fluffy come Polackya किस लिएविह nord Sharikum कि कमी से पर तो भेला गराउ किस बिटामिन ड्सफरी मिइंट हुएं प्र 36,000 किलो मीटर होती है फिर उसके बद अगला कुस्चन कहिए रहा है कि मनुष्य के सरीर का तामान कितना होता है तो साड़े साइटिस मलब साइटिस डिगरी सेंटिग्रेट अगर पूंचे तो अगर सेलसियस में पूंचे तो साइटिस होगा अगर फैरणाबन में पूंचे तो 90 i8.4 फारेनहाईट फिर उसके बद अगला कुस्टन की चंचंचा का मात्रों किया होता है तो डायप्टर होता है से । कि नोट किया जाता पिर उसके बाद अग्ला कोश्चन है अगला कोश्चन कहे रहा है अ कम्प्यूटर की आई सी चीप कि इसपदारत की बनी होती है तो नहीं होती हैज और इसके Bye तो सुना है सब्सक्राइब तो बीस जार हड्जी से आधिक होती है पिर उसके बाद अगला मनुस्तिक वेग्यानी नाम क्या है तो होमो सेपियंस मनुस्तिक का वैग्यानी नाम है फिर उसके पर अगला कुछ़न है बिटिस संसत के लिए चुने जाने वाले भारती को ते तो दादा भाई नोरो जी जी थे अगला कुछन है भारत के किस राजे में चावल सबसे हो जाता है तो रहे बीज हो जाता है है डर लगने लगता एकला कुछ राजक्ष पाद्र कार्षिण को होता है इस अगला कुस्चन है सार्क S.A.A.R.C. ही सारक ये दक्छेस का मुक्याले कहां है काट मंडू नेपाल में है फिर उसके बद अगला कुस्चन है पथम परमवीर चकर विजेता कौने तो मेजर सोमना सरमा जी है अगला कुश्चन है भारती राष्टी कांगरेस की पहली भारती महिला अध्य जिकाउन थी तो सरोजनी नाइडू जी थी पिर उसके बाद अगला कुश्चन है सन 1983 की विस्वक विजेता भारती क्रिकेट टीम के कप्तान यह कपिल देव जी थे यह उन्होंने विस्वक वर्ड़क जीताया था अगला कुश्चन है राष्टपती राजसवा में कितने सदस मनुनीद कर सकते हैं तो बारा राजसवा मे और लोगसवा में प्लस दो लोगसवा में तो टोटल 14 सदस में को मराष्टपती जी मनुनीद करते हैं अगला कुश्चन है नोबल पुरुसकार किस वर्ड़ से सुरू हुए तो 1900 नोबल पुरुसकार के जो स्टार्टिंग हुई वो 1901 से हुई है फिर उसके बाद अगला क कॉश्चन है भारत में गन्या का सरवदीट पादं किस राज होता है उत्तर प्रदेश में जब्स ज्याधा घंए को पादन होता है अगला कुश्चन है को पारीया रोग ँथाय कि संदी kole कर देता है फिर उसके ने नासिस नुदी कि किनारे श्तित नतों ःति नला कुश यजापान की मुद्रा कालि से तो यहाफे पाल उद्मत्र कर्णा biss जाइब EPA पाल प्रसके संबंद किसे प्रम के इस कि अ मौझा लू नहीं होने हैं तो संतोस यादव जी पहली भारति महला बन गई हैं आगला कुछ्चैन है सरोच नियाले का मुंख नाजेश कप तक अपने पदपर रह सकता है पाइश सट्र की आयों तक रहता है फिर उसके पाइश्कीर माइश्टे का सदनिừa का है तो लोक सबाव जो रोग सबाव जो है संसन्सद का उच्च सदन होती क on लोग सबज होती है नीमने सदन होती है संसत के अगला कुछ्चन में 10 विशुडो सरमाजी है बारा चीन समझ था किस नाम से जाना जाता है तो पंच सिल सम्झत होते जिसे कहा जाता NDA कदूना के पास खड़क वासलाँ में अगला इसकार अद्छा कुछ नहीं नहीं? पूछा है यह मेरन मुlungs्ट क्यूभ सी मिन में कितने बाद हड़कता है थितकारिक that कभे तो 1872 में हुई अगला कोष्थान डवल फार्ट किस के में समें प्रयूक्त होता है तो टेनिस में प्रयूक्त किया जाता है अगला कोष्चचन भारती थलसेजेता के पहले भारती सैना अधेचे का odentate तो जनरल के करियपपा केम करियपपा जी थे फिर उसके पद अगला कोश्चन है लाई हरोबा किस राजी का लोग न थे तो मड़िपूर का है लाई हरोबा फिर उसके पद अगला कोश्चन है भारत की किस राजी में रवर का सबसे अधिकुत पादन होता है तो सबसे पिरूजियुने बताया था अगला के लिऑ साबर मतियासरम कहां इस्ताप्थ किया गया अहम्दाबाद में स्ताप्थ किया गया अगला कुश्चन अगला कुश्चन है बारे मां युजदो अंदोलने कभ शुरू होते हैं तो पहुत्यों आट ह अगस्त को Representative 2022 में यचार था उसके बद अगला कोश्चन है मनुस के सरीर का सामान रगतदाब कितना होता है तो 80-120 मिमी होता है फिर उसके बद अगला कोश्चन है उत्री गोलाद में सबसे चोटा दिन कब होता है तो सबसे चोटा दिन जो होता है वो 22 दिसंबर को होता है अगला कोśćण ने राम चरीद मानस जें किसी पुस्तर किस ने लिखी तो माँत तुलसी दाजिए ने राम चरीद मानस को लिखा पर उसके बाद अगला कोषचन है परतम एसी आई खेल कवा और कहां योजित किये गए तो और नींस तो महिला विस्व कुश्चिन है पारी में तो अनिल कुंबर लीजीन मəलब 10 विकट एक पारी में लिये तो 218 में पुटुबाल विस्व कब तो कहा ह longtime, तो वो कहा हुए है, रूस में हुए है, फिर उसके बाद अगला question ने संसार में सर्वाधिक जनसंक्यावला देस काउंसा है तो सबसे ज़्यादा चाइना की जनसंग क्या है अगला कोशने राश्ट पती लोगसवा में कितने सदस्वे को मनोनीद करते हैं तो दो सदस्वे को मनोनीद करते हैं उसके बद सरवराही रखते हैं काउंसा है ए भी है पिर उसके बद अगला कोश्चिन पूशा गया असायोग आंदोलन किस वरत शुरू हुआ 1920 में शुरू हुआ पिर उसके बद अगला कोश्चिन ने पेनाल्टी स्टोक का किस खेल्ज में प्रियोक्त किया जाता है तो वो हांकी में किया जाता है पेनाल्टी स्टोक फिर उसके बद अगला कोशन है भारती संसत का निमनी सदन काओन है तो निमनी सदन जो लोकसभा होती है अगला कोशन है सिख धर्म की इस्थापना किस ने की थी तो सिख धर्म की इस्थापना गुरुनानक देवजी ने की थी फिर उसके बाद अगला कोश्चन है भारत में जनगरना कितने वरसों के बाद होती है तो दस वरसों के बाद होती है फिर उसके बाद अगला कोश्चन है में एक दूद किसकी रचना है तो काली दास की है अगला कोश्चन है भारत की सुतंतरता के समय बिटेन के पधान मंत्री काउन थे काउनते क्लीमेंट ए हम लीजी थे अगला कॉस्चन एग जीमा रोग शरीर की की संक को परववित करता है तो चाप करता है अगला कोश्चन incidentzakhi त्हापना किस ने की तो राभर्ट वाडेन पवेल ने की फिर उसके बाद अगला question है अगला question है कहई रहा है संसार का सबसे बड़ा महासागर keun सब्हूंन साइब उसके बड़ा प्रसांथ महासागर है उसके बाद सबसे बड़ा कोश्चन है पैनाल्ट्री किक पैनाल्ट्री स्टोक आया था पैनाल्ट्री किक है थोड़ा ध्यान दीजिए यहां पर पैनाल्ट्री किक है इसका संबंद जो है पुटवाल से है अगला कोशने रटजी टाफी का संबंद किस खेल से है तो क्रिकेट से है रटजी टाफी का संबंद अगला अगला कुछने भारत का सरोज खेल पुरुसकार कौन सा है तो राजियो गांदी खेल रातन पुरुसकार अरजन पुरुसकार किस वर सुरू हुए थे उसके पूरुसकार अरनाज़क किस की विख्याद पेंटिंग है अगला कुछने स्वांग किस राजी की लोह न दिकला है तो हर्याडा की लो लें तो 24 उचने लें अगला कोश्चन ने कोई विध्यक धन विध्यक है या नहीं इसका जो है निर्ड़े ये लोग सावाद तहची दी करते हैं अगला कोश्चन है अंती मुगल समराट कौन थे तो बहादूर सा जफर जी थे अगला कोश्चन है तंबाको पर पूरी तरह प्रतिबंद लगाने वाला विस्व का पहला देश कौन है तो बोटान है उसने तंबाको पर पूरी तरह के से रोग लगाई अगला कोश्चन है गो बारत सरकार का सम्विधानी मुख्या काउन होता है तो सबसे सम्विधानी मुख्या जो राष्ट पती जी होते हैं अगला कोश्चन है किस सम्विधान संसोधन द्वारा मौली करतब्यों को सम्विधान में जोड़ा गया तो 42 में सम्विधान संसोधन द्वारा अगला कोश्चन है नमग कानून को तोड़ने के लिए महात्मा गांधी ने काउन सा अंदोलन सुरू किया तो सभी ने अवग्या अंदोलन सुरू किया अगला कोश्चन है उपराष्टपती का चुनाव काउन करता है तो उपराष्टपती का चुनाव जो है वो संसत के सदस् इस्तम कहां इस्तित है तो विजय इस्तम जो है वो चित्त और गड़ में इस्तित है अगला कोश्चन है विश्व का सबसे लंबा उन चावरान 238 किलो मिटर का रेल ट्रांसाइबेरियन जो रूस में है वो किन दो सहरों को जोड़ता है तो सेंट पीटर्स बर्ग और बलादी वोस्तक को जोड़ता है अगला कोश्चन है अमर कंटक किस नदी का उद्गम इस्तल है तो अमर कंटक जो है वो नर्मदा नदी का उद्गम इस्तल है अगला कोश्चन है भारत में जीपसम का सरवदी गुतपादन किस राज में होता है तो राजस्थान में सबसे ज़्याद पुस्तक अबुल फजल जी ने लिखी अगला कोश्चन है बुली सब्द किस खेल से प्रियोक्त होता है तो बुली का प्रियोक हाकी में होता है हाकी से के लिए प्रियोक किये जाता है अगला कोश्चन है ओडन परी किसे पुकरा जाता है तो पीटी उसा जी को ओडन परी पु यानोंब्र सुछाम्ब मैं जनते हैं पर अग्रा पर्माड रवाट को सिक्षाोंस समय मुम्बाई में जनते हैं तो भारत के पहले सिक्षा मंतरी मुवलाना अभूल कलमाजाद की जनन दिवस को सिख्चा के रूप में जानते हैं फिर उसके बद अगला कोश्चन है बाबा पर माड़न संधान के अंदर कहां इस्तित है तो ट्रामबे मुंबई में इस्तित है फिर उसके बद अगला कोश्चन है सन 1928 के बार दोली आंदोलन का ने तर्थ किस ने किया था तो सरदार बल् मुगल ब sac कि स्थापना किस ने की तो बाबर जी बाबर ने मुगल बंस कि स्थापना की तो पिर उसके बाद अगला कोश्चन यह आज दिति वर दुजद़ है तो कछना कोश्चन है तो क्रिकेट से चाइना में का शिभान विए प्रियोक किया चास्विए कि अगला कुछिछन ने सबसे कटोरतां पदारत कौन सा है तो ही राए अगला कोश्चा में डाइनामाइट का विसकार किस ने किया था तो आलफरेड नोविल जी ने डाइनामाइट का प्रयोग किया सबसे पहले आप इसकार किया था अगला कुछिए बिस्मिल्ला खान का पॉंट विस्तारी रूप बताए तो एक घस का उप कॉंट विस्तारी रूप होगा ओ एक्काया डंफिसिंची अझेंडरोब्त और एक्क उयर्ड एमिण डेफिस यंजिसंग्रोम क्युक्त का पूरनार पूरनां अग्ला खॉar sellie कि यह वाला बाग में गूली का देश किसने दिया था तो माइकल जनरल डायर जी ने दिया था इन्हें फिर इन्हें उदम सिंग ने इन्हें जो है मारा था अगला कोशें ने पटना का प्राची governed नाम किया था तो पटना ही पाटिल पूत्र था पाटिल पूत्र के नाम से पटना को छाना जाता था उसके लागल ने दिल्ली में लाल किल एक तो मुगल बासास आय जहां ने दिल्ली में लाल किले को बनवाया था अगला क्वेश्चन नेता जी सुबास राश्टी खेल संस्थान कहां इस्तित है तो पटियाला में नेता जी सुबास चंद खेल संस्थान इस्तित है आंगा खाक अप किस खेल से संबंदित है अगला कोशने बांदीपूर अभैरंड किस राजी में इस्तित है तो करनाटक राजी में इस्तित है अगला कोशने भाप इंजन का विस्कार किस ने किया तो जेम्स वाट ने भाप इंजन का विस्कार किया अगला क्वेशन है रेडियो का अविस्कार किस ने किया तो इटली निवासी मारकोनी ने रेडियो का अविस्कार किया अगला क्वेशन है किस भारती राजी की राजबासा अंग्रेजी है तो नागालेंड की राजबासा अंग्रेजी है अगला कुश्चन है भारती राष्टी कांग्रेस के प्रतम मुस्लिम अध्यक्च कौन थी तो बदरुदीन तयव जी थी भारत के प्रतम ग्रह मंत्री कौन थी तो सरदार बल्लबाई पटेल जी जो भारत के प्रतम ग्रह मंत्री थे अगला कॉस्चन है संसार की परत्व मेला प्रधान मंत्री कौन है तो सिरिमाव बहंडार नाई के संसार की पहली मेला प्रधान मंत्री है अगला क्वेस्चन है आडपा सब्यता किस योग से संबंदित है तो आडपा सब्यता जो है वो कांस योग से संबंदित है फिर उसके बद कहरा है दीने इलाही धर्म किस मुगल सासक ने चलाया तो दीने इलाही धर्म अकबर का चलाया वह अकबर ने चलाया फिर उसके बद अ तो इसमें कितने रंग होते हैं तो इंद्ध तरफ में साथ रंग होते हैं पिर उसके पड़ा कुछन बहुचती रूपगरा की उपर तेभी से मुचाए कितनी होती तो चोई वो खेयर में सुप संब्सक्राइब दूद के ऐट श्रब्स रणगों की आपती कितनी होती परासरवत रंगे वो हैं जिनको हम सुन नहीं सकते हैं हम हमारी सुनने की कैपसिटी कितनी है वो बीस से 20,000 तक की है और 20,000 हड़ से जो तरंगे उपर होंगी उनको हम सुनी नहीं पाएंगे तो वो परासर बितरंगे कहलाती है तो ये 20,000 हड़ से अधिक होती है फिर उसके बाद अगला कोश्चन है परमाट बम किसी दान पर कार करता है तो ना भी की है भी खंडन के सी दान पर काम करता है फिर उसके बाद अगला कोश्चन है विद्धुद्धरा की एकाई काउन से है तो विद्धुद्धरा की एकाई एंपियर है उसके बाद अगला कोश्चन है हरदा की धड़कन को नियंतित करने के लिए कौन सा खनी जावस्थक है तो पोटा ऐसी है मावस्थक है फिर उसके बद अगला कुछ ने पेंसिलीन की खोच किस ने की तो अलग जेंडर फ्लोमिंग ने पेंसिलीन की खोच किरी अगला कुछ ने मलेठी है कि दवा कुनायन किस पोदे से प्राफ्थ होती है तो वो सिनकोना से प्राफ्ट होती है अगला कुश्चन है संसार का सबसे बड़ा फूल काउंस है तो रेफलेक्सिया संसार का सबसे बड़ा फूल है फिर उसके बद अगला कुश्चन है सबसे बड़ा जीवित पच्ची काउंस है सबसे बड़ा जीवित पच्ची है सुतुर तूम अगला कोश्चन है संसार में सब से चोटा पच्ची कह उन सा को हें इतला भानीग का पूंड विस्तारित रूप तो आटोमेटिक आटोमेटेड ट्रेलर मसीन अगला कुछिन आगला कुछिन संसत का संयूंग तद्वियेसन कौन बुलाता है तो राश्ट पती जी बुलाते हैं फिर उसके वद अगला कुछिन है कि था एल बीड़ ब्लू सब्द की स्केल से संबाद तो क्रिकेट से संबाद इतै ये वायर मन्डल की काउंसी परद हमें सूर्च से अने वाली इल्ट्रा वायलेट किरनों से बचाती है तो जोण धर्म को ग्रांट कर लिया था पर उसके बद अगला कोशने भारत का केंदरी बैंक का है तो भारती रिजरु बैंक भारत का केंदरी बैंक है अगला कोशने सालार गंज में उजियम कहा है तो सालार गंज में उजियम है दरा बाद में पर उसके बद अगला कोशने भारत में अगला कुछनले किस किस सर की सबसे लम्बी नदी नील नदी है अगला क्यूशन की इस टापमान पर सेल सिस्एयस और फारे नहींड टापमान बराबर हो जाते हैं तो माइन आच चारलेश डिग्री पर और भी सब्सक्राइबiert है किसे सब्सक्राइब सब्सक्राइब एइस पर भी फाइड ही इड़ कि यह पर लिक्विड नहीं है कि लोग एक अप्सनि देता है लुकिड यूड यू यू आई डी लुकिड यह जो गलत होता है तो यह लिक्वीफाइट पेट्रॉलियम को रहस होता है उसके बद अगला कुछन है गीता रहस पुस्तक किसने लिखी तुबाल गंगा धर तिलक जीने लिखी गीता रहस पुस्तक अगले कुछने किनारे इस्तित है तो सर्यू ने दे के किनारे अगला कुछन है जैपुर की स्थापना किसने की तो अजमेर जैपुर की स्थापना जो है आमेर की राजा जवास मलब सवाई राजा जैसिंग ने जो है जैपुर की स्थापना करी थी इस लो कुछन है भारती समिधान में पह पर उसके बद अगला कोश्चन है डूरंड कप किस खेल से संबंदी थैं तो फुटवाल से संबंदी थैं डूरंड कप पर एगला कुश्चन है उनीज सवसाथ में सुरू किया गया साहित तिका नोबल पुरुसकर किसे दिया गया तो सबसे रोडियार्ड कपलिंग को दिया शक्राइब अगला कुश्चन किसके साहसर में मुर्खो का भारत आया तो मौमद बिन तुगलक भारत के पहले कानून मंत्री काउन थे तो भीमरा अमेडिकरजी थे फिर उसके बद अगला कुश्चना अभी घ्यान सागुंतलम के लेका काउन ने तो काली दास है अगला को मैं को मनाया जाता है तो एक मैं को सिर्मिक दिवस मनाया जाता है अगला कुछिश ने एक शिराज का साथत्री निए नहीं रहते हैं तो अगला कुछने भाहें खड़ा बांध इसमे बनाया गया तो सदुफ़ ने पर बनाया गया अगला कुछने भारत का छेट फ़ल गितना ये तो भारत का छेटन बटिस्ट लाग सतासी हजा दो सो 65-23 किलो मीटर एपर उसके ब पर नव अगस्त कि 1945 को गिराये थे दोनों सेरों पर अगला क्वाइब राष्टपती चुनाओं सकता यह राष्टपती चुनाओं विदान सब्दाइक के चुने वे पहले राजपाल थे हर्याणा के अगला कॉस्चन है अगला कॉस्चन है उत्तरी द्रू को दक्षिरी द्रू से मिलाने वाली कालपनी रेखा क्या कहलाती है उत्तरी द्रू को दक्षिरी द्रू से मिलाने वाली कालपनी रेखा ये उत्तरी द्रू और ये दक्षिरी द्रू तो अच्छांस रेखा हैं कैल आती हैं फिर उसके बाद अगला कोश्चन है मात्मा गंधी की हत्या कब की और किसने की तो 30 जनुरी 1948 को नातुराम गोट से के द्वारा मात्मा गंधी के हत्या की गई अगला कोश्चन भारत में काउन साना सबसे ज्यादा का जाता है तब जावल सबसे ज्यादा खाया जाता है फिर उसके पाद अगला कुछन ने थाल सेना दिवस कब मनाया जाता है तो 15 जनुरी को थे या कुछन है राजस्तान की मांट अबauen तो इस दिलवाडा की मंदिर की सथार्म से सबंबंधित हैं जयन को हैं तिकल का सरवोट फैन पृरुसकार कौन सा है सांतिकॉल का सरवोट फैन पूसकर कउछ तो असवोग तो आठ अक्टूबर को वाई उसे ना दिवस मनाया जाता है अगला कुछ्छने 1526 1556 और 1761 के तीन एतियासि की उर्दिकी सनगर में हुए तो वो पानी पत में हुए पानी पत कहां पड़ता हरियाडा में पड़ता है अगला कुछ्छन हाल ही में कि सराज इसे अलग करके तेल सांगना अलग हो और हर प्रतेस से अए scary फिर उसके इसका अगला कुछले भहरत के पहस चीमी को पर कहा उढ़क्या। किंडर गार्टन पर देती किसी देने तो फृी बेल की देने अगला question थो इस के और शुक्ष का उन्हीं से एकउस्ट में चारबह का सन रख चरान तो बायरम गदीट रभी संकर का संबन्ध कि स्वादियन ऊठाख से सितार से जाई है किसे उत्तर भारत में वर्सा梁 प स्टिमी भी छोब अग्ला hunter ट्रपिक समule इस से तो दे ट्रफिक किलके से है तो हुँआ ऑगला कॉस्चान है रूस देश की मुद्रा कउंचि है तो रूस खेंज्ड रूबल है फिर चुछ निजम्स प्रधाम चाने को प्रतम बुद्ध को अनुद्ध का जनम कहा वगो तो गोठाम धुन का जनव लुम्बनी में जो नेपाल में बोकूर को चने महभवान महाबीर जैन धरम की कौन से टीतांकर ठीट विसमें करते अगला कोचने से भारत की परतम महिले राष्टपत्य। पर्थिभा देवि , परद्थिभा पातिल जी हैं अगला कोच्च्छ निर का उन मठेल संक्या में ही कोसी नगर में अगला कर ने गोवा पृटगाली सासन अधित 숨हा था तो तो फे Given अग्ला कफ़ें कर दो किवे कुछ की आ सो तॉ अbelिएकिटिंग अग्टा नाग वा तो तो एक्रोलेट्री एक 1770 में लागुआ था अगला कोश्चन 1857 की किरांती के बाद अंग्रेजों ने मुगल बासा बाहदुरु साजपर को कायद करके कहां भेजा था तो बर्मा में भेजा था बर्मा बर्मा में भेजा था फिर उसके बाद अगला कोश्चन है गांधी जी दक्षिड परीका से भारत का लोटे थे तो 9 जनुरी 2015 1915 को जो है दक्षिड परीका से गांधी जी लोटे थे भारत अपनी जो है लाग वहां इन्हों ने जो है बायरिश्टर की डिगरी धार्न हासिल की उसके बाद ये आंदोलरों में सामिल हो गए भारत में आकर सक्री हो गए फिर उसके बाद अगला कोश्चन है भारत की पहली बोलती फिल्म काउन है तो सबसे पहली बोलती फिल्म है आला मारा पिर उसके बाद अगला कोश्चन है छेथ पल की देश्टी से भारत का विस्व प्कविस्तार उसके बाद अगला कोसचन है तिरंगे जंडे को संभीधान सวाने कब सुपनां करिановा 보eeee बचास को पर उसके बाद अगला कोस्चन है खुदाबक्ष पुस्त कालय निहीं पोठना में इस्तित है उसके बाद अगला कुश्चन है 1784 में कुलकत्ता में किस ने एसियाटिक सोसाइटी की स्थापना करी तो विलियम जोन्स ने फिर उसके बाद अगला कुछ ने बैंको का राश्टी करन कब किया गया तो उनीज सा उनात्तर में पिर उसके बाद अगला कुछ ने किस सम्विधान संसोधन द्वारा 6 से 14 वरस के आईवी के बच्चों के लिए सिक्चा को मौली क अधिकार बनाया गया तो 68 सम्विधान संसोधन था उसके बाद अगला कुछ ने किस मौली क अधिकार को 44 में सम्विधान संसोधन के द्वारा ह पर उसके बाद अगला कुश्चन है भारत पाक सीमा रेखा किस नाम से पुकारी जाती है तो रेडिकलिफ के नाम से पुकारी जाती है भारत और पाक सीमा रेखा जो है भारत में एक मात सक्री जोला मुकी कहा है तो बायरन दियूप आंडमान निकोबार पर उसके बाद अगला कुश्चन है इसलिए इसमें जम्मो कस्मीर तो होगा लेकिन अब तो यह सब कतम हो चुका है जबसे 378 अगला कुश्चन है अमेरिका में कौन सराज 1867 में रूस से खरीदा था तो आलास का इसका सही अंसर हो जाएगा उसके द अगला कुश्चन है विसु इंकलता दिश के पहले cm कौन थे तो चंदर सेकर राव जी जो हैं तेलंगाना राव के तेलंगाना के पहले cm थे अगला क्वेस्चन है भारत स्रिलंका के बीच कौन सी खाड़ी है हम थोड़ा थो जल्दी से जादा जल तेजी से कर रहे हैं इसलिए कि जिससे ये complete हो जाए मनार की खाड़ी है भारत वसी लंका के बीच कौन सी खाड़ी है तो मनार की खाड़ी है उसके बाद अगला कुश्चन है अरावली परवत माला की सबसे उची चोटी कौन सी है तो वो गुर्सिकर है पिर उसके बाद अगला कुश्चन है किस देश की समुद्री सीमा सबसे बड़ी है तो सबसे बड़ी किस कानाडा की है समुद्री सीमा उसके माद अगला कुश्चन है किस देश की स्थली सीमा सबसे बड़ी चीन की है अगला कुश्चन है बर्मा म्यामार की मुद्रा कौन से है तो क्यात वहां की मुद्रा है अगला कुश्चन है मोसम संबंधित परिवर्तल मंडल मंडल की किस परत में होते हैं तो छोब मंडल में होते हैं आगला कुश्चन है संसार का सबसे बड़ा सागर कौण सा है तो दक्षिडी चीन सागर पसके लागला कुश्चन है गौतम बुद्ध दोरह 29 औरश की आई में गरहत तया की गटना क्या कहलाई तो महा भी निसक्रमाड कहलाई अगला कोशने भारत में पंच और सी उजना का नमोदन करने वाला सरोच निकाह कौन सा है अगला कोशने भारत के किस राज की सीमा चीन नेपल भूटान से मिलती है तो सिक्की मराज की सीमा जो है तीन नेपल और भूटान से मिलती है अगला कोशने नाथूला दर्रा किस राज मेचती थे तो नाथूला दर्रा जो है वो सिक्की मेचती थे अगला कोशन है 1912 में अल हिलाल समाचार पत्र किस ने सुरू किया तो मालाना अबुलकलाम आजाज जी ने सुरू किया अगला कोशन है महांची किसक चरग किसके दरवार में थे तो चरग जी जो कानिस्क के दरवार में थे अगला कोच्छने भारत में मैट्रोपूरुस कौन कहलाते हैं तो स्रीधरंच जी जो है मैट्रोपूरुस के नाम से जाने जाते हैं अगला कोच्छने सुतन भारत की सुतन तरता के समय कांगरेस के अध्यक्च कौन थे तो जेबी करपलानी जी थे अगला कॉश्चन है कांग्रेस और मुस्लिम लीक की बीच लखनों समझोता किस वरस हुआ था तो 1916 में लखनों समझोता हुआ था अगला कॉश्चन है पानीपत का तीसरा यो दिकिन के बीच हुआ था तो मराठों और अहमद साहब दाली के बीच में हुआ था अर्भी आई के नये नियम के उनसार चेकाऊइब ड्राप्ट चेकाऊऊफ और बैंक ड्राप्ट की वहतता कितने समय तक होती है तो वह होती है तीन सालों तक होती है फिर उसके बद अगला कॉश्चन है सबसे लंबा राश्टी राजमार का आए तो NH7 जो है वो सबसे लंबा राश्टी राजमार्ग है वाराडशी से कन्या कुमारी तक फैला हुआ है अगला कोश्चन है संग मरमर किसका परियोर्तित रूप है तो संग मरमर जो है वो चूने पत्तर का परियोर्तित रूप है अगला कुश्चन है विस्वयापार संगटन का मुख्याले कहां है तो जेनिवा स्वीटिचल लेंड में विस्वयापार संगटन का मुख्याले है इसके बाद अगला कुश्चन है चोरी चोरा कांड के बाद महत्मा गांदी ने कौन सांदोलन इस्तिकित कर दिया तो असायोग अंदोलन इस्तिकित कर दिया चोरी चोरा घटना के बाद फिर उसके पाद अगला कुश्चन है केरल के तट को क्या कहा जाता है तो केरल के तट को मालावार तट कहा जाता है पिर उसके बाद अगला कोश्चन है जेन्द अविस्ता किस धर्म की पवित्र पुस्तक है धर्मिक पुस्तक है तो जेन्द अविस्ता जो है वो पारसी धर्म की पवित्र पुस्तक है अगला कोश्चन है भारत कराश्टगान सबसे पहले कब गाया गया तो भारत कराश्टगा तार्थ काँन सा होता है तो इस ज्योंख कि सभी को पता होगा हीरा होता है उसके बाद अगला न लुट आ होते हैं उसके पदफ अग्ला कुष्चन है सिकंद्र ने भारत पर कब Aकमर किया तो 326 ६िसी में सिकंद्र ने भारत पर Aकरमर किया उसके पदफ अग्ला कुष्चन 주는 है भारत का समग्धान बनाने में कितने समय لगे तो 2 वर्स 11-18 दिन का समय लगा फिर उसके बाद अगला कोश्चन है बारती संविधान में मौलिक करता भी किस देश के संविधान से लिए गए तो मौलिक करता है वो अमेरिका के संविधान से लिए गए हैं अगला कोश्चन है संविधान की किस धारा के अंतरगत राजपल किसी राज में राष्ट परमाड विजलीगर कहा इस्तापित किए गया तो उसका तारा-पुर میں स्थापित किए गया उसके बाद अगला कोस्च ने सांथ निकेतन कीस्तापना कीुस्स ने की तुरभिंद ना टैखोर ने सांथ निकेतन की स्थापना की इसके बाद अगला कोश्चन है अर्द सास्तर का नोबल पुरुसकार किस वरस सुरू हुआ तो 1979 से अर्द सास्तर में भी नोबल पुरुसकार देना चालू हुआ उसके बाद अगला कॉस्चन है गौतम बुदु द्वारा देहित्या की गड़ना क्या का लाई तो महापर निर्वार गौतम जो देहित्या की गड़ना थी वो महापर निर्वार का लाई उसके बाद अगला कॉस्चन है अगला कॉस्चन है अगला करा है- उसके बाद अगला कॉस्चन है उसके बाद अगला कौस्चन है Sura की सतय। नहीं कितना होता है तो 6000 डीगरी से लशी हैं सोता है सूरी की सतर का तापमान अगला कोश्चन है सवाना घास के मैदान किस महाद्यूप में है तो अफरीका महाद्यूप में है सवाना घास के मैदान जो है वो अफरीका महाद्यूप में है अगला कोश्चन है किस संविधान संसोधन दौरा पंचायती राजवेवस्ता लागो की अगला कोश्चन है राष्ट पती ये इस्थीपा देना चाहें तो वो किसे इस्थीपा देगा उपर राष्ट पती को इस्थीपा देना होगा अगला कोश्चन है किस राज में लोग सबसे ज़्यादा सीटे हैं तो उत्तर प्रदेश में 80 सीटे हैं कोस्टन है भगवान महावीर का जन्म कहा हुआ तो भगवान महावीर का जन्म कुंडल ग्राम वैसाली में हुआ था अगला कोस्टन है चो थी बहुत काउंसिल कब और कहां किसके सरक्षन में हुई तो 98 AD कुंडल 1 कसमीर कनिस्क के के समय में हुई थी अगला कॉस्चन है प्रतिवी अपनी दूरी पर कितने डिगरी जूकी हुई है तो प्रतिवी अपनी दूरी पर साधे तेज डिगरी जूकी हुई है अगला कॉस्चन है वाई मंडल में आक्सीजन की मात् तो कारबन डाय आकसाइड की मात्रा है 0.03% उसके बाद अगला कुस्चन है ब्रांड गेज रेलवे लाइन की चोड़ाई कितनी होती है तो चोड़ाई होती 1.676 मीटर अगला कुस्चन है भारत में पस्वों का सबसे बड़ा मेला कहां है तो भारत पूर सोन भारत सोनपूर म बाथती है और Scovanda कुस्चन है एस्ट्याई किसने लिखी तो सटयाई पानडवी ने लिखे अगला कुस्चन है भल्व का फिलामेंट किस नक्ष्टन नहीं होता है तो बल्व का फिलामेंट जो है वो टंगस्टन का बना होता है अरश कर है एसके डागला कुस्चन है तीसर जो है बूद्धर्म की ग्रंथ है और पाली भासा में लिखे गए है अगला कुष्चन है भारती प्रायतिव का क्या नाम है तो दक्कन का पठार अगला कुछ रात से गुवा तक की समुध्री कितने लग कितने दीफ है तो तीज़ इन सबस्ताइबरा धोरा कौन से सब्ड़्र परस्ताउना में जोड़े गए तो दो सब्स जोड़े गए एक तो धर्म निर्विक्च और एक समाजवादी दो यह सब्स जोड़े गए थे अगला कोश्चन ने एक रुपई के नोट पर कि तुबिक्त सच्यू और एग विट्वित मंत्राले के आश्ताचर होते हैं ऊसके बाद अगला क्वश्चन है संसत के दो सत्रों के यदिकतम कितनी ऑवदी हो सकती है तो संसत के दो सत्रों के वीदिकतर 6 महिने की जो है 6 मास की आवदी क्वश्क्त उसकती है अगला क्ucharण रितु संगार, कुमार संभव, रगवनसम, ये किसकी रचनाएं हैं, तो ये कालिदास जी की रचनाएं हैं, उसके बाद अगला कुस्चन है, एजनता और एलोरा की गुफाएं कहां आएं, तो एजनता और एलोरा की गुफाएं जो औरंगाबाद महाराश्ट्रा में हैं, सकतरा पर मिजरा किर से तो यह हैं पर इसमें घिसमें नमग बंता इक इस राज में तो राजस्तान में फिर उसके पर उसके पद एकला कूस्टन एक गुलाओं मंस का काउन सासक चाउगान पोलो खेलते समय घौड़े से गिर कर मरत्त को प्राप्त हुआ तो कुद्बुत दिन एवक था उसके पद अगला कोस्चन गीत गोबिंद किस ने लिखी तो जहे देओ ने लिखी गीत गोबिंद फिर उसके पद अगला कोस्चन ए खज 1336 में हरियर और बुका नाम के दो भाईयों ने की फिर उसके पद अगला कोस्चन ए घना पच्ची विहार कहां इस्तित है तो भरत पूर राजस्थान में इस्तित है उसके पद अगला कोस्चन है भारत में जंगली गदे कहां पाये जाते हैं तो कच्च के रड़ में काल मार्क की रचना है फिर उसके बाद अगला कोस्चन है महमूद गजिनवी ने सोमनाथ मंदिर को कव लूटा तो सोमनाथ मंदिर को एक हचार पचीस इसवी में लूटा था उसके बाद कौन सा ब्यारण एक सिंग वाले गयंडे के लिए प्रसीद है तो काजी रंगा ब्य को लूटा 1398 में उसके बाद अगला कोस्चन है ओलंपिक खेलों में हांकी कब सामिल किया गया तो अलंपिक खेलों में हांकी जो है 1928 में एमस्टर्ड एमस्टर्डम हार्लेंड में के ओलंपिक में सामिल किया गया उसके बाद अगला कोश्चन है सेरसा सूरी को कहां दपना सबसे महादीव कवन सा है तो gewoon सबसे छोटा माद्यूब एस्टेलिया महादियू फैविस्टू का फिर उसके बाद अगला कुस्चन न्सीसी की स्थापना की स्थापना हुई थी तो 1948 में न्सीसी की स्थापना हुई थी अमज़ा दली खान को काउंसा वाद यंतर बजाते हैं तो वो सरोध बजाते हैं अगला कुष्चन है बारत का सबसे उचाए जलपरबाद काउंसा है जोग या गरसोपा जो सरावती नदी पर इस्तित है और यह है काहा करनाटग में है उसके बद अगला कुष्चन है चंद्रमा की पृतिवी से दूरी कितनी है तो 3,85,000 किलो मीटर है उसके बद अगला कुष्चन है विस्व का सबसे कम जनसंक्या वाला देस काउंसा है तो वेटिकन सिटी है उसके बाद अगला कुश्चन है भारत में सोने की खान कहा है कोलार करनाटक में सोने की खान है कोलार उसके बाद अगला कोश्चन है बारती समिदान में कितनी अनसूचिया है तो भारती समिदान में 12 अनसूचिया है उसके बाद अगला कोश्चन है सूरी का प्रकास चंद्रमा से प्रतिवी तक पहुँचने में कितना समय लगता है तो 1.3 सेकेंड का समय लगता है उसके बाद पन्ना जो मद्य प्रदेस में है वो हीरे की खानों के लिए पसीद है पन्ना अगला कोश्चन है नील नदी का उपहार कौन सा देस कहलाता है तो नील नदी का उपहार जो मिस्र की नदी मिस्र कहलाता है उसके बद अगला कोश्चन है जै जिवान जै किसान का नारा और जै वि अगला क्वेश्चन एमेरीका की कोज किसने की 1492 में क्रिश्टोफर कोलंबस जी ने की आगला क्वेश्चन है वंदि मात्रों को सरवपत् Metak закh सब्सवान की खोज किसने की टो और बंडूने की उसके और अगला क्वेश्चन है परता हम रधध है परतार-उपन किसने किया था तो डाक्टर किस्जिन बेरनार्ड़ दच्छिन अपरिगा के रहने वाले थे उसके मदद अगला गुंच pen ने साथ पाड़ियों का नगर कांव का तो 165 मीटर की उचाई जाने एक सो पैंशन मीटर पे ऐसा होता है पिर उसके बाद अगला कॉस्चन है किस ग्रे के चार ओर वले हैं तो सनी के चार ओर वले हैं पिर उसके बाद अगला कॉस्चन है सपेद हातियों का देश कहा जाता है पिर उसके बाद आगला कॉस्चन है कंगारूं का देश किसे कहा जाता है तो कंगारूं का देश जो है आस्टेलिया कंगारू का देश या कंगारू का राष्टी चिन मलब किस देश का राष्टी चिन कंगारू इस टाइप से भी कुश्चन आ सकता है तो आज टेलिया इसका सही आंसर हो जाएगा उसके बाद अगला कुश्चन है सुंदलाल बहुगुडा का संबंद किस आंदोलन से है तो सुंदलाल बहुगुडा जी का जो संबंद है वो चिपकों आंदोलन से है उसके बाद अगला कुश्चन है 1923 में सुराज पार्टी का गठन किस ने किया था तो चितरंजन दास और मोतिलाल नहरू ने किया था उसके बाद अगला कॉस्चन है भगत सिंग सुग्देव राजगुरू को फासी कब दी गई जो पदमावत की रचना किस ने की तो मलिक मुहमद जाईसी ने की उसके बाद अगला कॉस्चन है अमेरिका के पहले राश्टपती कौन थे तो जार जवासिंग अटन थे उसके बाद अगला कॉस्चन है जर्मनी का एकिकरण किस ने किया तो जर्मनी का एकिकरण बिसमार्ग ने किया उसके बद अगला कोश्चन है सोजे वतन पुस्तक किस ने लिखी सोजे वतन पुस्तक जो है मुंसी प्रेम जंद ने लिखी उसके बद अगला कोश्चन है अली गड़ा अंदोलन किस ने किसे संबन दित है तो सर सेद हमद खां से संबन दित है उसके बद अगला कोश था इसका सही आंसर उसके बाद अगला कोश्चन है किस परो वाले दिन 1883 में स्वामी दयानन्द की मृत्तु ही थी तो दिवाली का उस दिन परो था अगला कोश्चन है कादंबरी किस की रिचना है कादंबरी बाड़ भट्ट की रिचना है अगला कोश्चन है भारत की किस राजी में जन संक्या गनत तो सबसे कम है अरणचल प्रदेश अरणचल प्रदेश में जन संक्या गनत तो सबसे कम है उसके बाद अगला कोश्चन है विस सुबहिंका मुख्याले कहां है वासिंग अटन विस सुबहिंका मुख्याले वासिंग को हुई थी उसके माद अगला कोश्चन है सो कि अधिकान सिलयले किस लिप में लिखें हैं तो ब्रामी लिप में लिखें हैं उसके माद अगला कोश्चन है रिवर्स क्लिक सबसे बड़ा भारत का है लाल तीकोन आपकी सबसे अग Dutch है अगला क्युष्टन है लाल तीकोन रखी किसका प्रतीक है तो जर। परिवान नियोजिण का प्रतीख होता है उसके है बारती संग का राश्टपति किसके पर हमसे कार करता है तो परदान मंद्दी के पर हमसे कार करते हैं उसके बाद अगला कुस्चें है गंधक के साथ रभर को गरम करने की किया क्या कैलाती है व्लकनी करन के लाती है अगला को Isnay पहा Đीयों मिलते है तो नीज़ पहाडियों पे मिलते हैं पस्चिमी और पूरीवी घाट अगला कॉस्चन है जवाहलाल नहरु की नेता तो में अंतरीम सरकार का गठन कव हुआ तो 17-1946 में हुआ अगला कॉस्चन है क्रिकेट पिछ की लंबाई कितनी होती है तो 22 गजिया चाहचट पूट होती है अगला कॉ कालीदास ने किस भासा में रचनाएं लिकी थी तो संसकरत भासा में रचनाएं लिकी अगला कॉस्चन है 17 &20 Coca 1994 को जलिया वलावाग घ्त्यागान कराने वाले माइकल जनरी डायर को किस ने लंडन हत्या की उद्हम सिंग ने उनको गोली मारी लंदन में जाके उद्हम सिंग ने उनको जनरल डायर को गोली मारी उसके बाद क्या आया सत्यसोदक समाज की इस्तापना किसने की महात्मा जोती भूले जीने की सत्यसोदक समाज की इस्तापना फिर क्या किया फिर टोड़ा जंजा है असम का इन्होंने पुराना नाम आपसे पूचा है तो काम रूप असम का जो है पुराना नाम काम रूप है उसके बाद इन्होंने क्या पूचा है इसके बाद इन्होंने पूचा है प्रोजेक्ट आइगर कब सुरू हुआ तो प्रोजेक्ट आइगर जो है वो सुरू विसके पूझा happens लैसे में agend किसे toplton के कारण आती है उसके बहुत अचका रहा है कैंडराजसंबंदों। काणूं सा यो गत्हित किया गया सरकार्य यह गत्हित चिया गया केंडराजियों तो यह बहुत अच्छा क्युश्चन कई बार पूचा गया डिविल लुटियन्स इंगलेंड के रहने वाले थे अगला कुश्चन है मंगल और ब्रहस्पद ग्रहों के बीच ग्रहों के समान चक्कर लगाने वाले पिंड क्या कहलाते हैं वो छुद्ध ग्रह कहलाते हैं उसके बद अगला कुश्चन है परतिवी पर दिन रात कहां बोह भूमंदिर एका पो होता है उगला कोस्चेशन है मिनाक्छी मंदिर कहा monitor मिलनाड़ में इस्तित है उसके पगला कोस्चेशने संसार में सर्वदिक दूस्दूत पादन किस देज के धा頭 हुटता है अगला कॉस्चन है पागल गुत्ते के काड़ने से कौन सा रोग होता है तो रैवीज या हेडरोफोविया हो जाता है उसके बद अगला कॉस्चन है दक्षिन भारत का सरोच परवत सिखर कौन सा आ है तो अनाई मुद्धी है उसके बद अगला कॉस्चन है नीली करांदी का संबन्द इनों ने पूँचा है किस छेतर से है तो भाई यह नीली करांदी का जो संबन्द है मचली पालन से होता है फिर उनों ने क्या पूँचा है भारत में सरवधी मुंपली का उतपादन किस राच में होता है तो भी है सरवदी मुंपली के उत्पादन गुझरात में होता है फिर उसके बद पूचा है भारत में सबसे कम औरसा वाला इस्थान काउंसा है तो ले जम्मु कस्मीर है उसके बद क्या कहा है काउंसा गर्फटिवी की चुड़वा बहन है पिर उसके बद पूचा है इन्होंने भारत में हरित करंदी के जनक कौन है तो हरित करंदी के नार्मन बोरलाग है उसके बद इन्होंने पूचा है दलदली भूम से कौन सी गैस निकलती है तो मेथेन गैस जो है निकलती है उसके बाद पूचा है विटामीन E का रासाइनी नाम इनोंने पूच दिया है तो टेकोफ है रालोता है इसका राइगानी नाम फिर उन्होंने पूचा है 1984 में भोपाल गैस तरासती से कॉस्टन पूचा है इनोंने पूचा है कि मलुब काउन सी गयiquश वहां पर रिसाख हो गई थी तो ये भाइसो मिथायल आइसो सइनेट के रिसाख से हुआ था इसके बाद इनों ने पूचा है सुराज सब्ध का सबसे पहले प्रयोग किसने किया तो सबसे पहला प्रयोग महार इसी धयानन जी ने किया उसके बाद किया पूचाए विलाई की नीद किसने लाड अलगो जी ने विलाई की नीद को लागो किया था उसके बाद इन्होंने पूचाए मुस्लिम लीग की स्थापना कप की गई तो मुस्लिम लीग की स्थापना 1906 में की गई थी उसके बाद इन्हों ने पूचा है कि एसरी और मराठा अगवारों का सफ़ादन किस ने किया तो वही है किस ने किया बाल गंगा धर तिलग जी ने किया था और किस ने किया बाल गंगा धर तिलग जी ने किया उसके बाद अगला क्वेश्चन है भारत का प्रतम वायसराय कौन था तो भारत का प्रतम वायसराय जो लाड़ कैनिन थे उसके बाद अगला क्वेश्चन है टोडरमल का समंध किस छेतर से है तो टोडरमल जो थे उनको भूर राजविवस्था पे लगाया गया था अकबर के दरवार में रहते थे उसके बाद अगला क्वेश्चन है महाराजा रडजी सिंग की रजधानी काउंसी थी तो महाराजा रडजी सिंग की रजधानी जो थी वो लाहावर थी उसके बाद अगला क्वेश्चन है पोलियो का टीका किस ने खो जा था तो पोलियो का टीका जो है जोनास सालक ने खुजा था ये नाम याद रखना है इंपॉर्टन नाम है जोनास सालक ने खुजा था अगला कुस्चन है करनाटक केस रोंड बेल बोला में किस जैन संत की विक्रम की प्रतिवी साल प्रतिमा है वो गोमतेसवर जी की विसाल प्रतिमा है उसके बाद अगला पानी की मात्रा किस नदी की है सबसे तो अमेजन सबसे ज्यादा सबसे ज्यादा पानी की मात्रा मेजन में फिर उसके बद अगला कोश्चन है जून सितंबर के दवरान तयार होने वाली फसले क्या कहलाती है वो खरीब की फसले कहलाती है फिर उसके बद अगला कोश्चन है च सांसार में मीठे पानी की सबसे बड़ी जील कौन सी है तो वो सुपीरियर जील है सुपीरियर जील है अगला कॉस्चन है योगे सुर्दत और सुसील कुमार का संबंद किस खेल से है तो वो कुस्ती से उनका संबंद है सीधा सीधा अगला कॉस्चन उन्होंने पूचा है परत question जो इसमें है frontier गांधी किसे कहा जाता है तो khan abd ode שנ जो यह को का अंदोलन किसने चलाया था तो guru rama see ne chi kuka का अंदोलन चलाया था उसके बद अगला question नहीं 1815 is by many klockatha में किसने फिर kuoka अंदोलन किसने चलाया था तो guru rama see ne kuka अंदोलन चलाया था फिर उसके बाद क्वेश्चन है 1815 में इस भी में कुलकत्ता में किसने आत्मी है सभा की स्थापना की तो राजा राम मोहन राजी ने की उसके बद अगला कोश्चन है सिवा जी के मंत्री मंडल का क्या नाम था तो सिवा जी के मंत्री मंडल का नाम था अश्ट प्रदान उसके बद अगला कोश्चन है तेख बहादूर की हत्या किस ने करवा दी थी तो तेख बहादूर जी की हत्या और रंग जेव ने करवाई थी उसके बद अगला कुश्चन है सहजहां ने अपनी वेगम अम ताज महल की यादों में कौन साहिसमारंग बनवाया तो ताज महल बनवाया उसके बद अगला कुश्चन है किस मुगल बासा के असासनकाल में चीतरकला अपनी चरम सीमा पर पहुंच गई ती थी अपनी पूरी चर्म सीमा पर पहुँच गई थी और उसके बाद अगला कोंचन इंहों ने कुई पूचाए सिक धरम के किस गुरू को जहांगी ने थ्या करवा दी तो गुरू अरजुन डेको जो है जहांगी ने हत्या करवा दी दूरू जो इनकी तेख बहदुर की मेरी बीजे इस्तम का निर्मार्पन करवाया था तो रारा कुम्भा जी सकंधर का शिखन था अगला कोस्टन है कुमप के मेले का सुभारम किस नी किया था तो हरसवरधन के काल से बताओ इतने दिनों से कुम का मेला हो रहा हरसवरधन के काल से हो रहा है तो बहुत बड़ी बात है यार अपने इंडिया में कितने कितने महान लोग हुए है कितने कितने बड़े राजा महाराजा सब हुए है तो इंडिया में अपने बारत महान है उसक बढ़ तो जो यहां कमेले लगता है। उसके बाद यहां से पूचा जाता है नासिक किस सहर के मनलब नासिक किस नदी के किनारे तो गोदावरी होगा इसका अंसर अगला कुछन है अजनता की गुपाओं में चित्रकारी किस धर्म से संबंदित है तो अजनता की गुपाओं में बहुत धर्म की चित्रकारी है अगला दोनों राजियों की राजदानी रहेगा तो हां हादाराबाद है। भारत में अगला क०्ण है भारत में डाक सुचना प्रडाली पिन कोड प्रडाली का सुभारम कब हुआ तो वाथ 1972 में पिन कोड प्रडाली का सुभारम हुआ अगला कोशन ने भारत का सबसे बड़ा सरवजनी गुपकरम काउंस आये तो भारती रेल सबसे बड़ा सरवजनी अगला कोचने भारत और पाकिस्तान के भी चलने वाली गाड़ी काॉंसी है तो भारत और पाकिस्तान के भी समझवता एक्सप्रक चलती है अगला कोच्चन भारत में पर्थम विद्धुत रेल कप चलाई गई तो भारत में पर्थम विद्धुत रेल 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 मार की लंबाई है अगला कोच्चन भारत की सबसे लंबी रेल सूरंग काउंसी है तो सबसे लंबी रेल सुरंग पीर पंजार विल आए और जम्मू कसमीर के हमें है उसके लज़ा कॉस्चन है छेपल की देश्टी से बारत का सबसे बड़ा जीला कॉंसा है अगला कॉस्चन है कॉंसा महा दियू पूंड यहाई भारप से ड़गा आ है अगला कॉस्चन है भारत वो बंगलादेश के बीच विवाद किन दीपों पर है तो वो कच्चा तीवू दीप वो न्यूमूर दीप विवाद है भारत वो बंगलादेश के बीच अगला कॉस्चन है भारत का उत्तर से दक्षिर तक का विस्तार कितना है तो वो 3214 किलो मीटर ह अगला है कॉस्चन भारत की मानक समय और ग्रीन भी समय में कितना अंतर है तो साड़े पांच घंटे का अंतर है अगला कॉस्चन भारत की इस तलसीमा की लंबाई कितनी है तो 15200 किलो मीटर लंबाई है अगला कॉस्चन भारत की सबसे लंबी सुरंग पीर पंजाल सुरंग किस राज में है वो जम्मू कस्मीर में उसके बाद अगला कॉस्चन है बुव एग्यानिकों के अनुसार आज जहां ही माला परवत है वहाँ पहले क्या था तो वहाँ पहले जंगली आथियों के लिए प्रसिद्ध है तो के परियार है केरल में है अगला कॉस्चन है लाहोर दिल्ली बस सेवा क्या कहलाती है तो साधा है सरहत कहलाती है अगला कॉस्चन है कोईला की सरवत्तम किसम काउन सी होती है तो कोईले की सरवत्तम किसम एंतरा साइट होती है अग पर गीज कुरियन जी हैं फिर उसके बद अगला कोश्चन रभी की फसलों की बुवाई कब की जाती है तो अक्टूबर नौंबर और दिसंबर में की जाती है अगला कोश्चन भारती इतियास में बाजार मूल नेंतन पत्ति की सुरुआत किसके द्वारा की गई तो अलाउद बाल में फ्री थ्रो सब्द का प्रियोग किया जाता है उसके बद अगला कोश्चन है किस भारती राज जी को पोलो खेल का उद्वा माना जाता है तो मड़ीपूर को माना जाता है अगला कोश्चन है गयम गयम बट सब्द किस खेल से जुड़ा है सतरंज से जुड़ा चार पुट की दूरी इंड के बीच में अगला कोश्चन है सिली पॉइंट की स्केल से संबंदित है तो क्रिकेट से संबंदित है सिली पॉइंट अगला कोश्चन है किस देश की टीम ने पुटवाल पर का विस्व कम पांच बार जीता है तो ब्राजील की टीम ने पुटवा कहां पर इस तो विक्रम के ट्रिएंद्र मे गाया इस थाई प्रियोकसाला को क्या नाम दिया गया तो दक्षिन की गंगोत्री नाम दिया गया अगला कॉस्चन है इलिसा इलिसा परिचन किस रोग की पहँचान के लिए किया जाता है अगला कॉस्चन है जावाई जाज के ब्लैक बाक्स का कैसा रंग होता है तो हवाई जाज के black box का रंग जो होता है वो नारंगी होता है अगला question है खुरपका वा मुपकारो किसमें किन में पाया जाता है तो ये गाय और भॺैसों में जाधा पाया जाता है उसके बाद अगला question है सुचना कि उस छोटी इकाई को क्या कहते हैं जिसमें जिसे computer समझ और process कर सकता है, तो उसे हम bit की नाम bit कहते हैं, अगला question है, 2011 की जनगरना के अंसार भारत की नगरी जनसंक्या, कुल जनसंक्या के कितने प्रतिसत है, तो ये 27.78 प्रतिसत है, उसके बाद अगला question है, वरस 2011 की जनगरना के अंसार, पुरुस इस्त्रिय नुपाद, लिंगा नुपाद कितना है, तो लिंगा नुपाद 940, एक हजार पे 940 महिला हैं, अगला question है, वरस 2011 की जनगरना के अंसार, किस राज में महिलाओं का प्रतिसत, महिलाओं का प्रतिय एक हजार पुरुस पुरुस पुरा नुपाद की सबसे कम है, तो सबसे कम हरियाणा का लिंगा नुपाद है, उसके बाद अगला question है, 2011 की जनगरना के अंसार, भारत के किस राज में जनसंग्या घनत तो सबसे ज़्यादा है, तो जनसंग्या घनत सबसे ज़्यादा जो है, वो बिहार का है, अगला question है, तीलोल प्राकृति गैस, आयोग, O.N.G.C का मुख्याले कहां आए, तो मुख्याले इसका देहरदून में है, अगला question है, भारत का अनुसंदान के अंदर हिमादरी कहां इस्तित है, तो ये रकटिक छेतर में इस्तित है, उसके बद अगला question है, राष्ट्री संग्रहला कहां इस्तित है, तो वो कोलकत्ता में इस्तित है, उसके बद अगला question, सब्सक्राइब करें चुना गया तो सचिदान सिना को चुना गया था और इस थाइच डाक्टर राजन प्रसाद जी को चुना गया था अगला कुस्चन है बारती सम्मिधान में नागरिकों को कितने मूल अधिकार प्राप्त हैं तो नागरिकों को छे मूल अधिकार प्राप् अगला कोस्चन है बैलिस्वे संभिदान बैलिस्वे संसोधन द्वारा प्रस्तावना में कौन से सब्द चोड़े गए तो तीन सब्द चोड़े गए समाजवादी धरनीट पेच और अखंडता ये सब्द चोड़े गए उसके बाद अगला कॉस्चन है इस भारत में सबसे अधिक वर्षा किस मानसून से होती है तो दचिन पस्चिमी मानसून से सबसे ज़्यादा वर्षा होती है अगला कॉस्चन है भारत में उस्तन वर्षा कितनी होती है तो भारत में उस्तन जो वर्षा होती है वो 118 cm होती है अ अगला question है विसुच्ट कर यह स्बसें कोंः नाव है तो अगलाensa इमेल की जनमदाता काऊन है तो रे टाम लेंसन है इमेल के जनमदाता अगला स्पराइब एक पारी टीम सिर्ण दाजी से है उसका अगला क्वेश्चन है भारत में करन्सी नोट का नोट पर किसो सुंका मूल कितनी भासाओं में लिखा होता है तो नया कि एक हो का नारा किस ने गीए तो प्रांज की प्रांस की राजिय की देन इसके इस अनूबल पुरुसकार किसे कहा जाता है तो यह रम्स के पुरुसकार को कहा जाता है तो सरवाधी गोजोन च्हेकारी गयस कौन सी है मुझा नब सबसे जदा हो जोन को इफेक्ट करती है तो वो CFC है क्लोरो फ्लोरो कारबन है अगला क्वेशन है CPU का पूरा नाम क्या है तो CPU का पूरा नाम Central Processing Unit है अगला क्वेशन है शौर मंडल में सुद्धतम रूप कौन सा होता है तो वर्षा का जल सबसे सुद्ध रूप होता है भारत में किस प्रकार की विद्धुत का सरवदेग उत्पादन होता है ताप विद्धुत का सबसे जदा उत्पादन होता है तो ताप विद्धुत का सबसे जदा उत्पादन होता है रेडि मंदल में परियुर्तित होती हैं हवाई जाज वाई मंदल की किस परत में उड़ते हैं समताब मंदल में उड़ते हैं हवाई जाज उसके बद अगला कुस्चन है छोग मंदल की दरातल से कितनी उचाई अधितम उचाई कितनी होती है तो 18 किलो मीटर अधितम उचाई होती है अगला कुस्चन है भारत में धक्षिन पस्ची मांसून के किन महीनों में सक्री रहता है तो जून से सितंबर महीनों में सक्री रहता प्राथना समाज की स्थापना किस ने की प्राथना समाज की स्थापना जो आत्मारां पांडू रंगा जी ने की उसके बाद अगला कुछ ने कोलकत्ता में मिस्नरी आप चैरिटी संगठन की स्थापना किस ने की तो मिस्नरी आप चैरिटी संगठन की स्थापना जो है मदर ट पायता करती है तो आक्सीजन गैस जो है वो जलने में सहायता करती है वो ये मंडल का कितना भाग 29 किलो मीटर की उचाही तक पाया जाता है और 97 परसेंट भाग पाया जाता है अगला कुश्चन है 1877 की करांती का ततकलिक कारण किया था तो चर्बी युक्त करतूस का सेना में प्रयोग किया जाना अगला कुश्चन है 1906 में डाका में मुस्लिम लीग की स्थापना किसने की तो आंगा खा और सलीम उल्ला खा ने डाका में मुस्लिम लीग की स्थापना की उसके बाद अगला कुश्चन है भारत में डाक टिकट पहली बार कब चली तो भारत में डाक ट कि पहली लड़ाय, 1526 में, किसके बीच लड़ी गई, तो बाबर और इब्राहेम लोदी के बीच में लड़ी गई, अगला कुश्चन है, किस मुगल बास्सा की म्रत्यूं दिल्ली में पुस्तगाले से स्निडियों से गिरिकर हुई, तो हुमायो की म्रत्यू हुई, उसके लागो की तो दैसाला पद्धिती चुए है वह अकबर ने लागो करी उसके बद अगला कॉस्चन है और अंगाबाद में ताज मेहल की प्रतिक्रत किसनी बनवाई थी तो औरंग जेव ने बनवाई थी लंदन में इंडिया हाउस की स्थापना किसनी की तो स्याम जी क्रश्ण दोग्रण नंवारमा ने कांग्रेस की स्थापना किसनी बहरत का वायसराह एक więc था अगला कुस्चन तमबाकू के धुई में कौन साहनिकार रखता तो पाया जाता है तो तमबाकू के धुई में निकोटीन पाया जाता है उसके बद अगला कुश्चन है राष्ट पतिका अद्यादेश कितने समय के लिए लागू रहता है तो राष्ट पतिका जो अद्यादेश है वच्छे मास सब्क्राइब सब्सक्राइन किनल मों चीटो राजा चाहब बरी घड़ी महां होता है तो चावी बढ़ी घेरी में स्थी जूर्जा होती है उसके बाद अगला कोश्चन रहे कुस किस ने कि तो जे जे थामसने की उसके अगला कोश्चन Mer Material के नियम दिश्ति ने वन एक फैस Culture ने बना उसके बाइए मुड़म लगटान की किस दल से बनाई जाती है पिर उसके बाद exercise महयं महिंग्न टाइड किस्के आयस्क है तो लोह हैं प्रियोग किता है फिल टेकले मात्र को कित फ़र लागू हुई तोवनीश से कथ्तर में लागू हुई उसके वद अगला कोश्चन है सर्वेंट आप इंडिया सोसाइटी कि स्थापना किस ने की गोपाल क्रस्न गोंकलेजी ने कि उसके वद अगला कोश्चन है खिलापात अंदोलन का नेत्रत किस ने किया तो मौलाना मुहमद लीने किया, उसके बढ़ अगला कॉश्चन है, किस घटना के बाद भी रभींद ना टेगोर ने सरर की उपादी लूटा दी थी, तो जलिए वाला बागत्या गांड हुआ, उसके बढ़ रभींद ना टेगोर जी ने सर की उपादी को वापस कर दे लूटा दिया था, अगला उसके बद अगला कुश्चन है अर्थसास्त का जनब कहा जाता है एडम स्मित को अर्थसास्त का जनब कहा जाता है उसके बद अगला कुश्चन है बीजक किस की रचना है तो बीजक जो है संद कभीर जी की रचना है उसके बद अगला कुश्चन है अगला कुश्चन है मेराथन दोड की दूरी कितनी होती है तो 26 मील 350 कज होती है उसके बाद अगला कॉस्चन समुद्री जल में से सुद्र जल किस पर क्रिया दोरा पराथ किया जाता है तो आसवन की विदी दोरा पराथ किया जाता है उसके बाद अगला कॉस्चन है तुलबुल परियोजना किस न अगला कॉस्चन लोग सभा की बैठा गयाजित करने के लिए अपेचिन गड़ पूर्ति खोरम कितना होना चाहिए तो वन अपांट 10 होना चाहिए इतनी लोग होने चाहिए उसके बाद अगला कॉस्चन है बारत में कौन से जलवाई उपाए जाती है तो उस्ट कडिवंदी म जलवाई उपाए जाती है अगला कॉस्चन है किस मिट्टी को रेंगुर मिट्टी के नाम से जाना जाता है तो काली मिट्टी को भी रेंगुर मिट्टी के नाम से जाना जाता है उसके बाद अगला कॉस्चन है लाल मिट्टी का रंग लाल होता है तो लोग आइस के राज में जंगलों को काट कर जो खेती की जाती है वो क्या कहलाती है वो जूम की खेती कहलाती है उसके वद अगला कुस्चन है भारत में रेसम का सबसे अधी गुत पादर किस राज में होता है करनाटक में होता है उसके वद अगला कुस्चन है टेस्ट मेच में भारत की औ और पहला सत्य किस नहीं लगाया तो लाला अमरनाथ नहीं लगाया तो रहें तो फ्रेंट्स यह रहें आपके वन एक हजार जीके के कॉस्चन तो कैसा लगा आपको वीडियो की कमेंड में लिखके जरूर बताईएगा और आपको किस टॉपिक पर चाहिए तो यह भी तो चैनल वीडियो को देखने के लिए भाई आप लोगों को बहुत-बहुत सुक्रिया और चलिए मिलते हैं इसी अगले वीडियो में तब तक के लिए जैहिन बाई-बाई